Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और वर्ल्ड हिस्ट्री की अपनी सीरीज में आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे rise of fascism and Nazism, यानी कि किस तरह इटली और germany शक्ति में आया वर्ल्ड वॉर वन के बाद। आज हम उन दो शक्तियों को उभरते हुए देखेंगे, राइट। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से वहां पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, तो आपको मेरे सेशंस वहां पर मिल जाएंगे। Make sure you watch all those previous sessions. अगर आपको Nazism और Fascism किस तरह डेवलप हुआ ये समझना है तो उससे पहले world war one, world war one के बाद जो interwar period के अभी तक हम जो टॉपिक कर चुके हैं उनको आप, आपको थॉरली पढ़ते हुए आना पड़ेगा। So make sure you watch all those previous sessions. और उन सेशंस में जो मैंने सवाल पूछे हैं उनके जवाब आप मुझे कमेंट के माध्यम से तो देंगे ही, साथ ही साथ आप प्रोवाइड करेंगे मुझे अपना बहुत प्रीवियस जो है, अ, प्रेशियस फीडबैक। आप कमेंट्स के माध्यम से बताएंगे कि आपको सेशन अच्छे लगे या बुरे लगे, right. So make sure you watch all those previous sessions. So शुरू करते हैं आज का हमारा session. So rise of fascism and Nazism हमें पढ़ना है, जिसमें सबसे पहले हम देखते हैं वर्ल्ड वॉर वन के बाद कौन-कौन सी नई नेशन स्टेट जो है वो एस्टेब्लिश हुए, right. So new nation state सबसे पहले समझते हैं हम। सो पहला पॉइंट देखिएगा। So in the aftermath of World War One, a number of new countries had emerged on the European scene, of which the most important were Yugoslavia, Czechoslo-, Czechoslovakia, Austria, Hungary and Poland. तो मेरे स्टूडेंट्स, मैंने आपको कितनी बार ये पूरी लिस्ट समझा दी है, है ना। Australian, uh, sorry, Austro Hungarian empire टूटा था वर्ल्ड वॉर वन के बाद, जिसमें से ऑस्ट्रिया, हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड को कुछ हिस्सा गया था, कुछ हिस्सा जो है वो सर्बिया, क्रोएट्स को गया था, तो युगोस्लाविया वहां पर बना था, कुछ हिस्सा रोमेनिया और कुछ हिस्सा बुल्गारिया को गया था, राइट। सो ये कुछ नए राष्ट्र बने थे। नए राष्ट्रों में कौन-कौन थे? Poland, Czechoslovakia, Austria, Hungary, Yugoslavia, right. उसके अलावा germany में से भी काफी हिस्सा जो है वो निकाला गया था। सो ये नए राज्य जो बने हैं इनके बारे में हम भली भांति जानते हैं। Now they were also known as successor states. क्या कहा जाता था उन्हें? सक्सेसर स्टेट्स, उत्तराधिकारी राज्य इसलिए कहा गया because they succeeded और टुक प्लेस ऑफ एम्पायर्स। कौन कौन से एम्पायर? खासतौर पे ऑस्ट्रेलियन, अ, सॉरी, ये ऑस्ट्रिया हंगेरियन एम्पायर और जर्मन एम्पायर के रेमिनेंट्स हैं, right. The basic reason for enabling their creation war, उनका क्रिएशन क्यों किया गया हमें यह समझना है।
अब अगर आपने मेरे पिछले सेशंस देखे हैं ना थॉरली, तो इस सवाल का जवाब मैं ये समझता हूँ कि आप देने की क्षमता में होंगे। आपकी, आपकी वो कैपेसिटी जनरेटेड होगी, ठीक है, कि आप बता सकते हैं कि ये नए नेशन स्टेट्स क्यों बनाए गए हैं, राइट। लेकिन फिर भी हम उनको एनलिस्ट करते हैं। पहला पॉइंट है, देखिए, as a way to fulfil the genuine nationalistic demands of people in the region. सबसे पहले तो इस रीजन के लोगों की जेन्युइन नेशनलिस्टिक डिमांड्स थी, जैसे जो सर्बिया है वो बहुत समय से कह रहा था कि युगोस्लाविया बनाना है हमें, हमें जितने भी स्लाविक भाषा बोलने वाले लोग हैं उनको जोड़कर एक राष्ट्र जो है वो बनाना है, ठीक है, साउथ ईस्टर्न यूरोप में, जो कि युगोस्लाविया के नाम पर एस्टेब्लिश भी हुआ। उसके अलावा जो पोलैंड एस्टेब्लिश हुआ है, चेकोस्लोवाकिया एस्टेब्लिश हुआ है, ऑस्ट्रिया हंगरी जो एस्टेब्लिश हुआ है, इनको एस्टेब्लिश करने के अन्य कारण है, क्योंकि ये मल्टी एथनिक है। क्योंकि चेकोस्लोवाकिया में केवल बोहेमियन लोग नहीं है, वहाँ पर जर्मन भाषा बोलने वाले भी हैं, वहाँ पर रशियन भाषा बोलने वाले भी हैं, यानी स्लेविक भी हैं उसमें, राइट। पोलैंड जो है वो किसी एक, यानी कि एक, अ, किसी भाषा बोलने वाले लोगों का देश नहीं है, मल्टी एथनिक है वो भी। जर्मन भाषा बोलने वाले भी हैं, रशियन भाषा बोलने वाले भी हैं, ठीक है। उसके अलावा जो, अ, क्या बोलते हैं, स्लेविक हैं वो भी हैं, वो स्लेविक ही रशियन भाषा बोलने वाले हैं, बोहेमियंस भी हैं वहाँ पर। सो पॉइंट बेसिकली यहाँ पर यह है कि ये राज्य बनाए गए और इन राज्यों को बनाने के पीछे बहाना ये दिया गया कि जेन्युइन नेशनलिस्टिक डिमांड्स थी, लोगों की डिमांड थी कि उनके देश जो है वो बना दिए जाएँ नेशनलिस्टिक गाइडलाइंस पर। अब मैंने आपको भली भांति समझाया है कि nineteen century early twentieth century nation की डेफिनेशन यूरोप में क्या चल रही थी, एक ऐसा ज्योग्राफिकल रीजन जिसके अंदर रहने वाले लोग किसी तरीके का सिमिलर कल्चरल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड शेयर करते हो, राइट। सेकंड पॉइंट देखिएगा, it was envisioned that these countries will act as a stabilizing influence in Central and Eastern Europe and as a buffer against potential, potential attacks from communist Russia. अब देखिए यहां पर आता है असली एजेंडा। जेन्युइन नेशनलिस्टिक डिमांड्स तो थी, जैसे सर्बिया की बहुत पहले से थी, स्लेविक लोग थे, उनको एक होना चाहिए था, राइट। लेकिन जो बड़े बड़ी शक्तियां हैं फ्रांस और ब्रिटेन, उन्हें बफर्स क्रिएट करने थे, क्योंकि अगर germany को आपने काफी हिस्सा दे दिया उसका इंडस्ट्रियल रीजन, तो germany फिर से एक बड़ी शक्ति उभर आएगा और अब की बार germany फिर से फ्रांस से बदला लेने की कोशिश करेगा। दैट मीन्स germany को कमजोर करना है, germany को कमजोर करना है, दैट मीन्स उसके टुकड़े करने पड़ेंगे, ठीक है। तो germany का जो इंडस्ट्रियल रीजन है वो पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया को दे दिया गया। कुछ हिस्सा जो राइनलैंड वाला जो रीजन है, रूहर वाला जो रीजन है या सार वाला जो रीजन है वो फ्रांस ने अपने कंट्रोल में रखा, कुछ हिस्सा बेल्जियम को गया। ऑस्ट्रिया हंगरी खतरा बन सकता था तो ऑस्ट्रिया हंगरी को डिसइनकॉर्पोरेट कर दिया गया, टुकड़े कर दिए गए, डिसॉल्व कर दिया गया हंगेरियन एम्पायर को। उसमें से ऑस्ट्रिया हंगरी, चेकोस्लोवाकिया और नीचे जो युगोस्लाविया है उसको काफी हिस्सा गया।
राइट। तो ऐसा क्यों किया गया? केवल जेन्युइन नेशनलिस्टिक डिमांड्स थी या इकोनॉमिक कंट्रोल किया जा रहा था इन राष्ट्रों का? तो इकोनॉमिक कंट्रोल एक बहुत बड़ा जो है वो ड्राइविंग फोर्स थी कि जो एलाइज थे वो नहीं चाहते थे कि सेंट्रल यूरोपियन रीजन में कोई और फिर से बड़ी शक्ति एस्टेब्लिश हो जाए, इसलिए ऑस्ट्रिया हंगरी के टुकड़े कर दिए गए, germany से उसका इंडस्ट्रियल रीजन छीन लिया गया और उभरती हुई जो शक्ति है, कम्युनिस्ट पावर है रशिया, उसके और जो वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियां हैं उनके बीच में ये जो टुकड़े हैं या छोटे-छोटे जो देश हैं, इनके जो छोटे-छोटे डिस्प्यूट्स हैं और ये आपस में लड़ते रहेंगे, so they will serve as buffer land, right. So ये काफी लॉन्ग टर्म विजन था, क्योंकि जो एलाइज हैं वो भली भांति जानते थे कि बोल्शेविक्स जो है वो आज नहीं तो कल खतरा बनेंगे ही कैपिटलिस्ट राष्ट्रों के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सो आई होप ये चीजें अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपको डायरेक्टली समझ आ जाएंगी, बहुत आसानी से समझ आ जाएंगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। However all of these nation states had inherent weaknesses and suffered from multiple problems. The region had a very high ethnic diversity and it was impossible for all of them to have their own country. Consequently, only the larger ethnic groups got their own states. ठीक है, people belonging to numerically smaller groups again found themselves under what they considered to be foreign governments, which, so they claimed, did not to, uh, did not look after their interests. For example, Croats in Yugoslavia, Slovaks in German, Slovaks and Germans in Czechoslovakia, and Germans, White Russians and Ukrainians in Poland. So इन सारे स्टेटमेंट से हमें क्या समझ आता है बेसिकली, जो कि मैंने आपको बताया कि जो छोटे-छोटे देश बने हैं ये मल्टी एथनिक हैं। मल्टी एथनिसिटी क्या क्या है यहाँ पर? यहाँ पर स्लोवाक यानी कि स्लेव लोग हैं, ठीक है, स्लेव्स जो स्लेव भाषा बोलते हैं, जो स्लेविक भाषा बोलते हैं। उसके अलावा स्लोवीन्स हैं, उसके अलावा यूक्रेनियंस हैं, बेलारूशियन हैं, पोलिश लोग हैं, ये सब एथनिसिटी है। उसके अलावा ऑस-, ऑस्ट्रिया के हैं, हंगरी के हैं, जर्मन भाषा बोलने वाले हैं, इटालियन भाषा बोलने वाले हैं। तो ये बहुत मल्टी एथनिक रीजन है। सो यहाँ पर डिसाइड करना है किसको मिलेगा देश। तो बोहेमियंस का चेकोस्लोवाकिया बना दिया गया, ठीक है, जर्मन्स को ऑस्ट्रिया और germany दे दिया गया, हंगेरियंस का हंगरी बना दिया गया, south eastern Russia, south eastern Europe में युगोस्लाविया क्रिएट कर दिया गया। लेकिन ये जो देश बने हैं ये स्टिल मल्टी एथनिक थे। पोलैंड के अंदर वाइट रशियंस भी थे, जर्मन्स भी थे, यूक्रेनियंस भी थे, पोलिश तो थे ही, और इनमें भी फिर अब क्रिश्चियंस और यहूदियों की लड़ाई, ज्यूज और क्रिश्चियंस का डिस्प्यूट। उसके अलावा चेकोस्लोवाकिया में जर्मन्स भी हैं, बोहेमियंस भी हैं, क्रोट्स भी हैं, स्लेव भी हैं। सिमिलरली युगोस्लाविया में स्लेव भी है, क्रोट्स भी हैं, और उसके अलावा, अ, क्या बोलते हैं, जर्मन पॉपुलेशन भी है वहां पे। तो ये मल्टी एथनिसिटी समस्या बनकर खड़ी हुई।
और इससे होता ये था कि जो मेजॉरिटी है, मान लीजिए चेकोस्लोवाकिया की बात की जाए तो यहाँ पर बोहेमियन लोगों की मेजॉरिटी है, तो उन्होंने बना ली सरकार। तो अब जो जर्मन माइनॉरिटी है या जो स्लेविक माइनॉरिटी है उनके लिए बढ़ गई समस्या। सिमिलरली यूगोस्लाविया की बात करें, वहाँ पर स्लेविक लोगों की मेजॉरिटी है तो उन्होंने बना ली सरकार। तो जो जर्मन्स हैं या उसके अलावा जो वहाँ पर बोहेमियंस हैं या इटालियंस रह रहे हैं फॉर दैट मैटर, वो आ गए माइनॉरिटी में। सो उनको अपने लिए समस्याएँ बढ़ गई, एथनिक प्रॉब्लम्स बढ़ गई। सो बेसिकली ये जो छोटे-छोटे देश हैं ये मल्टी एथनिक थे, इसलिए इनके, इनके देश में कई सारी इस तरह की समस्याएँ थी पॉलिटिकल, सोशल, इस वजह से इकोनॉमिकली रिकवर नहीं कर पा रहे थे। सो एज द प्लान, यही तो प्लान था ना वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज का कि इनको मल्टी एथनिक देशों को आपस में छोट-, लड़ा के रखो, इनके इंटरनल जो मैटर्स हैं वो भी ये उलझे रहे हैं इंटरनल मैटर्स में भी और एक्सटर्नल मैटर्स में भी उलझे रहे हैं। यानी कि ऑस्ट्रिया और germany को एक ना होने देना, ऑस्ट्रिया और हंगरी का डिस्प्यूट, ठीक है, चेकोस्लोवाकिया पोलैंड का dispute, Czechoslovakia Germany Poland Germany का डिस्प्यूट, पोलैंड रशिया का डिस्प्यूट, सर्बिया ऑस्ट्रिया हंगरी का डिस्प्यूट, सर्बिया का इटली के, अ, सॉरी नॉट सर्बिया, ये सर्बिया यानी कि यूगोस्लाविया, यूगोस्लाविया और इटली का डिस्प्यूट। तो ये सारे देश आपस में लड़ते रहे। Such was the plan of the western capitalist nations, right. तो यहाँ पर आपने एग्जांपल देखा ना, Croats in Yugoslava-, Yugoslavia, Slovaks and Germans in Czechoslovakia and Germans, White Russians and Ukrainians in Poland. This meant that resentment continued in these countries, although each stage, each state began with a democratic constitution, but most, but most could not in, institutionalize the system. देखिए, मैक्सिमम देशों में डेमोक्रेटिक सिस्टम लाने की कोशिश की गई, लेकिन धीरे-धीरे कुछ जो है वो कम्युनिस्ट की तरफ बढ़ गए, कुछ में तख्ता पलट हो गया और हमें देखने को मिलेंगे क्या, किस तरह के डिक्टेटरशिप्स देखने को मिलेंगी। ठीक है, सो यही हमें फिगर आउट करना है कि ये जो छोटे-छोटे देश बने थे इनमें से कौन-कौन से देश जो है वो कम्युनिस्ट, अ, मतलब प्रोपेगेंडा का शिकार हो गए और कम्युनिस्ट राष्ट्रों में कन्वर्ट हो गए। उसके अलावा कहाँ-कहाँ पर डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश हुई है, लेकिन सबने शुरुआत जो है वो एक डेमोक्रेटिक राष्ट्र के रूप में ही करी थी। आगे बढ़ते हैं। In fact only Czechoslovakia could develop a mature democratic system. केवल चेकोस्लोवाकिया में एक मैच्योर डेमोक्रेटिक सिस्टम बना था, क्योंकि चेकोस्लोवाकिया में काफी बड़ी पॉपुलेशन थी ऐसे जर्मन लोगों की जो कि इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश कर सकते थे, इसीलिए वहां की इकोनॉमी थोड़ी सी रिकवर कर गई रिलेटिवली, पोल-, क्योंकि पोलैंड में तो डिस्प्यूट क्रिएट कर दिया ना, मैंने आपको बताया ना, पोलैंड का साथ फ्रांस दे रहा है, पोलैंड पर अटैक रशिया कर रहा है और पोलैंड को होस्टाइल नजरों से देख रहा है germany भी। तो पोलैंड की इकोनॉमी को रिकवर ना होने देना ये किसके फेवर में है? बोथ germany और रशिया। ये मैंने आपको पिछले टॉपिक में समझाया भी था, right. Now, being relatively new, they all suffered from acute economic problems with the situation further worsening after the Great Depression in early 1930s. अब देखिए, 1919 के बाद ये राष्ट्र बने। 1919 से लेकर 1925 तक का जो पीरियड है, मैंने आपको बताया कि पहले germany पर प्रेशर डाला जा रहा था, फिर धीरे धीरे जो है वो इकोनॉमिक रिलीव का समय था ये, राइट। सो 1919 से लेकर 25 तक इकोनॉमी जो है वो रिकवर होने लगी थी, स्लो स्टेप्स थे लेकिन होने लगी थी। लेकिन 25 के बाद फिर से डाउनफॉल शुरू हुआ और 29 में इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया, ग्लोबल डिप्रेशन। फिर जब नाइनटीन थर्टीज़ में यूरोप ने एंटर किया तो ये जो छोटे-छोटे राष्ट्र थे तो बर्बाद थे, क्योंकि इनकी इकॉनमी अभी तक संभली नहीं थी, नए देश बने थे, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई नहीं थी। बाकी के जो देश हैं वो इनको बफर्स की तरह यूज कर रहे थे और इनके इंटरनल मैटर्स को और जो है वो भड़काया जा रहा था। इधर से रशिया कोशिश कर रहा था कि इन सभी देशों में कम्युनिस्ट जो है वो प्रोपेगेंडा रशिया की तरफ से भड़काया जा रहा था। That means ज़्यादा से ज़्यादा देश जो है वो जल्दी से जल्दी कम्युनिस्ट राष्ट्रों में कन्वर्ट हो जाएं। दूसरी साइड जो अगर ये कम्युनिस्ट राष्ट्रों में कन्वर्ट हो जाते हैं तो जो कैपिटलिस्ट राष्ट्र है उनके लिए समस्या हो जाएगी, तो कैपिटलिस्ट राष्ट्र इनको कम्युनिस्ट राष्ट्रों में कन्वर्ट नहीं होने दे रहे हैं। That means जो रशिया है, germany है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, यूएस है, इन जैसी जो बड़ी शक्तियां हैं ये छोटे देशों को इकॉनमी इनकी रिकवर नहीं होने दे रहे हैं। इनको external as well as internal disputes में फंसा कर रखा हुआ है। और फिर ऊपर से आ गया ग्लोबल डिप्रेशन। ग्लोबल डिप्रेशन के आते तो ये क्या हो गए, हेल्पलेस हो गए। अब इनको मानना ही पड़ा जो इनके इमीडिएट पड़ोसी, जैसे मान लीजिए जो यूक्रेन है, बेलारूस जैसे जो देश बने, इन्होंने स्वीकार कर लिया कम्युनिज्म को क्योंकि और कोई चारा नहीं था, रशिया के पड़ोस में थे तो वहां से मदद इनको मिल जाएगी, राइट। खैर उस समय रशिया के हिस्से थे, लेकिन आपको जो है वो पैटर्न समझा रहा हूं मैं किस तरह जो है वो, क्योंकि, अ, यूरोप में जो ईस्टर्न यूरोप वाला हिस्सा है वो सब कम्युनिस्ट राष्ट्रों में कन्वर्ट हो जाएगा, देखते जाइएगा। नेक्स्ट देखिए, As the territorial divisions between these countries was artificial and imposed by both victorious powers, both victorious powers, they continue to fight with each other over rivalries and territorial disputes. अब देखिए, फ्रांस और ब्रिटेन ने जबरदस्ती इन देशों को इनकी टेरिटरीज प्रोवाइड करी थी, तो अब टेरिटरीज के लिए झगड़ा होना ही था। germany को इकोनॉमिकली कमजोर रखा गया था, ठीक है, ताकि germany जो है वो अपनी टेरिटरी वापस रिक्लेम ना करे, क्योंकि चेकोस्लोवाकिया वो काफ़ी हिस्सा इंडस्ट्रियल जर्मन रीजन गया था, उसके अलावा बेल्जियम को भी गया था, पोलैंड को भी गया था। यहाँ पर इन तीनों देशों में, अ, बेल्जियम में भी काफ़ी हिस्से में जो है वो जर्मन स्पीकिंग लोग थे ही, ठीक है, ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ हिस्से पे तो था ही, जो हिस्सा germany का गया है बेल्जियम को, राइट, वो germany को वापस चाहिए था। सो बोथ विक्टोरियस पावर्स यानी फ्रांस और ब्रिटेन ने इम्पोज करे ये नई टेरिटरीज इन देशों पर, और उनको उस समय मानना पड़ा और कोई चारा नहीं था उनके आगे, ठीक है। For example, Austria and Hungary strongly resented the way peace settlements had been forced on them. अब ऑस्ट्रिया हंगरी को जबरदस्ती जो उनके एम्पायर को डिसइनकॉर्पोरेट कर दिया गया, जो कि वो नहीं चाहते थे, बहुत मुश्किल से उन्होंने जोड़ के रखा हुआ था अपने एम्पायर को, राइट।
सो, ये तो है न्यू नेशन। सबसे पहले हमने क्या समझा कि नए जो राष्ट्र बने और उनकी समस्याएँ क्या थी। सो आई होप आपको ये चीज़ पहले से प्रिपेयर्ड होगी। नए राष्ट्र कौन-कौन से बने हैं आप भली भांति मैप में आप ड्रॉ भी कर सकते होंगे कि कहाँ कहाँ पर कौन-कौन सा नया राष्ट्र बना है और उनकी इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल समस्याएँ जो हैं वो आप बेहतरीन तरीके से समझते होंगे। और आपको पॉलिटिक्स भी समझ आ रही होगी किस तरह पोलैंड को बफर की तरह यूज़ कर रहा है रशिया भी और germany भी, पोलैंड को बफर की तरह यूज़ कर रहा है फ्रांस भी, किस तरह चेकोस्लोवाकिया अपनी इकोनॉमी को रिकवर कर जाता है क्योंकि वहाँ पर जर्मन पॉपुलेशन जो है वो इंडस्ट्रियल जर्मन पॉपुलेशन मौजूद है। उसके अलावा ऑस्ट्रिया हंगरी जो है वो रिकवर नहीं कर पाए क्योंकि छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट गए। युगोस्लाविया का किस तरह जो है वो इटली से डिस्प्यूट चल रहा है कि because Italy is not happy with the war results, Italy को वो हिस्सा नहीं दिया गया युगोस्लाविया का जो कि इटली को प्रॉमिस किया गया था, राइट। तो ये सारी सिचुएशन आई होप आप समझते होंगे। आगे बढ़ते हैं अब, अब देखते हैं rise of fascism and Nazism कैसे हुआ। सो आइए सबसे पहले डिफाइन कर लेते हैं कि फासिज्म होता क्या है, ठीक है। सो एक फासिस्ट, एक फैसिस्ट सरकार, एक फासिज्म क्या है बेसिकली, जो विजयी होगी ना शक्ति, जो शक्ति जीत गई, उन्होंने हारने वाली शक्तियों को, शक्तियों द्वारा यूज की गई पॉलिटिक्स को नेगेटिव से नेगेटिव टर्मिनोलॉजी प्रोवाइड करी है, इसीलिए फासिज्म वर्ड यूज किया जाता है इटालियन नेशनलिज्म को या जर्मन नेशनलिज्म को, राइट। यानी कि अगर इटली के लीडर्स ने अपने लोगों को एकत्रित करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, अगर उनकी नेशनलिस्टिक भावनाओं को जगाने के लिए कुछ कड़े स्टेप्स उठाए और बाद में युद्ध छिड़ने के बाद अगर वो हारे हैं तो जीतने वाली शक्ति ने उनको ऐसी टर्मिनोलॉजी प्रोवाइड करी है कि इतिहास में वो चीज़ इतना नेगेटिवली डॉक्यूमेंट हो गई फासिज्म के नाम पर। अब यही जो नेशनलिज्म की भावना फ्रांस ने भी अपने लोगों में जगाई, इसी तरह नेशनलिज्म की भावना यूके ने भी अपने लोगों में जगाई और इसी तरह नेशनलिज्म की भावना जो है वो यूएस ने भी अपने लोगों में जगाई है, ठीक है। भले ही उनकी इंटेंसिटी थोड़ी कम और थोड़ी ज़्यादा रही हो, क्यों? क्योंकि इटली और germany जो राष्ट्र हैं वो बहुत तेज़ी से उभरे हैं, इसलिए उनको बहुत कड़े स्टेप्स लेने पड़े। अब मैं डिफेंड नहीं कर रहा हूं, मैं आपको लॉजिक समझा रहा हूं, ठीक है। आप, मैं चाहता हूं कि आप ये चीज़ समझें कि इतिहास जो है वो जीतने वाली शक्ति द्वारा लिखा गया है, राइट। एलाइड, एलाइज जो हैं वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी जीते, सो उसके बाद का जो इतिहास है, ग्लोबल जो हिस्ट्री है, उन्होंने अपने अकॉर्डिंग लिखा है। दैट मीन्स फासिज्म को उन्होंने बहुत नेगेटिवली पोर्ट्रे किया है। और आई होप आपके दिमाग में ये चीज़ बहुत डेंसली जो है वो बैठी होगी कि फासिज्म बहुत नेगेटिव चीज़ है, और है इनफैक्ट, है इनफैक्ट नेगेटिव, लेकिन वो बायसनेस आपको अपने दिमाग से हटानी है कि इटली ने फासिज्म का यूज़ किया, ब्रिटेन ने नहीं किया या यूएस नहीं करता आज भी।
राइट। वो भी लोगों के अंदर नेशनलिज्म कूट कूट कर भर रहे हैं, ठीक है, और उस नेशनलिज्म का वो यूज कर रहे हैं, that is a form of fascism, right. लेकिन इंटेंसिटी अलग है। मुसोलिनी ने जो फासिज्म का यूज किया वो बहुत, क्योंकि उसके पास समय कम था, जल्दी से रिएक्ट करना था अगर एक बड़ी शक्ति के रूप में उभरना है तो। सिमिलरली हिटलर के पास उस समय मौका था, हिटलर ने मूवमेंट को सीज किया। खैर माइक्रो एनालिसिस पर फिर ले जाऊँगा, लेकिन बिल्कुल जनरल डेफिनेशन फासिज्म की बेसिकली ये है कि कोई एक राष्ट्र या कोई एक लीडर या कोई एक ग्रुप नेशनलिज्म की भावना का इस्तेमाल करता है अपने पॉलिटिकल एजेंडाज को पूरा करने के लिए, उसे फासिज्म कहा गया है। अब इसके तहत वो शक्ति का सेंट्रलाइजेशन करे, ठीक है, पॉलिटिकल अथॉरिटी का सेंट्रलाइजेशन करे, उसके लिए वो डिक्टेटरशिप यानी कि ऐसे फैसले ले जिससे किसी से भी ना पूछकर फैसले ले, एक व्यक्ति या उसकी काउंसिल की टोटलिटेरियन अथॉरिटी एस्टेब्लिश हो जाए, लेकिन लोगों के अंदर उसके प्रति जो है वो क्या हो, एकता की भावना, सपोर्ट हो। So that's a fascist regime. So fascism को काफ़ी डिटेल में जब मैं आपको स्पेशली अलग से टॉपिक फासिज्म का लूँगा तो वहाँ पर आपको डिटेल में समझाऊँगा, लेकिन यहाँ पर एक ओवरऑल एक मोटी-मोटी सी डेफिनेशन आपके दिमाग में सेट होनी चाहिए कि अगर कोई एक व्यक्ति या उसका सपोर्ट ग्रुप डिक्टेटर्स की तरह एक्ट करता है और लोगों का उसका फुल सपोर्ट है, so that's a fascist regime, ठीक है। नाउ पहला पॉइंट देखिएगा, rise of fascism and Nazism में initially it leaves foreign policy under Mussolini appeared rather haphazard, ठीक है। So initially foreign policy under Mussolini, Mussolini कौन था? Benito Mussolini was the fascist leader of Italy, ठीक है। So foreign policy under Mussolini appeared rather haphazard, यानी शुरुआत में, शुरुआत में कब? 1920 के दशक के शुरू में जो फॉरेन पॉलिसी है वो मुसोलिनी की हैपहैजर्ड है। क्यों? क्योंकि इटली जो है वो श्योर नहीं है कि इसका साथ दे। वर्ल्ड वॉर वन में इटली ने अपना ट्रिपल अलायंस तोड़कर एलाइज का साथ दिया, ट्रिपल एंटॉन का साथ दिया, लेकिन युद्ध के बाद जो है वो इटली को खास फायदा हुआ नहीं। अब इटली की इकॉनमी भी खराब है, इटली भी धीरे-धीरे रिकवर कर रहा है। तो इटली जब अपनी इकॉनमी को रिकवर कर रहा है तो इस समय इटली कंफ्यूज्ड है कि अब ट्रिपल अलायंस का साथ दे या ट्रिपल एंटॉन्ट का साथ दे, यानी कि germany और उसके सेंट्रल सेंट्रल जो शक्तियाँ हैं उनका साथ दे या वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियों का साथ दे। क्योंकि germany की इकॉनमिक हालत गड़बड़ा रखी है, रशिया भी लगभग जो है वो लड़खड़ाया हुआ है, लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस जो है वो धीरे-धीरे अपनी शक्ति को मजबूत कर रहे हैं, राइट। लेकिन अभी भी इटली जो है वो क्लैरिटी नहीं आई हुई है उसके पास। क्यों? क्योंकि हो सकता है, क्योंकि वो इस चीज़ से नाराज है, ब्रिटेन और फ्रांस से नाराज है वो कि उन्होंने उसके साथ ठीक नहीं किया, मतलब जो ट्रीटीज हुई हैं बाद में एडिक्वेट जो है वो मिला नहीं जो, अ, टेरिटोरियल गेन इटली चाहता था। लेकिन germany का वो खुल के साथ नहीं दे सकता क्योंकि germany कमजोर है, ठीक है। देखिएगा, एक Except the rhetoric of to make Italy great. ये मुसोलिनी का स्टेटमेंट था कि to make Italy great, Italy को हमें ग्रेट बनाना है। It lacked any long term diplomatic perspective, कोई लॉन्ग टर्म डिप्लोमेटिक पर्सपेक्टिव नहीं था। इटली ने क्लियर नहीं किया था कि वो सेंट्रल शक्तियों का साथ देगा या अलाइज का साथ देगा या इंपीरियलिस्टिक अप्रोच बढ़ाएगा या इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज करना चाहता है अपने आप को। कोई खास जो है वो स्टेटमेंट इटली की तरफ से नहीं थी। However, it leaves isolation at the time of Corfu changed this in Mussolini became more cautious. अब मैंने आपको बताया था कि कॉर्फू का जो इंसिडेंट हुआ था जिसमें एक इटालियन डिप्लोमेट को मार दिया गया था, राइट, उसके बाद से मुसोलिनी थोड़ा कॉशियस, कॉशियस हुआ। अब मुसोलिनी ने धीरे-धीरे जो है वो केयरफुली स्टेप्स उठाने शुरू करे। Broadly speaking, his foreign policy initiatives can be divided into two main phases with the break of 1934 when Italy and Germany began to strengthen their nations. ठीक है, देखिए दो मेन फेजेस में बांटी जा सकती है मुसोलिनी की स्ट्रेटजीज। पहली मैंने आपको बताया ही, after the world war one till the rise of Hitler, और फिर after the rise of Hitler और rise of the Nazi party, उसके बाद जो है वो इटली ने किस तरह रिएक्ट किया। सो पहले तो 1919 से 1934 और फिर 1934 के बाद, ठीक है। सो इसी तरह हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए 1923 से 1934 तक इटली की क्या पॉलिसीज थी या मुसोलिनी की क्या पॉलिसी थी। पहला पॉइंट देखिएगा, during this phase the prime determinant of Mussolini's policy was rivalry with French in Mediterranean and Yugoslavian Balkans. देखिए इटली जो है वो इट-, इटालियन पेनिनसुला की प्रोट्रूडेंस है कहां पर, मेडिटरेनियन में, यानी जो मेडिटरेनियन सी का जो ट्रेड है उससे बहुत ज्यादा बेनिफिट हमेशा से एंशिएंट टाइम से इटली को मिलता रहा है। उसी मेडिटरेनियन सी में और कौन-कौन सी शक्तियां हैं जो कंपटीशन देती हैं यूरोप की? एक साइड एड्रियाटिक और एजियन सी के बीच में ग्रीस या ग्री-, या बल्कान का पेनिनसुला, उसके अलावा स्पेन, हिस्पैनिक रीजन के लोग जो हैं, और फ्रांस। तो इमीडिएट कौन है इटली का सबसे बड़ा दुश्मन इस समय? नॉट दुश्मन लेकिन कंपिटिटिव थ्रेट किससे है सबसे ज्यादा? फ्रांस से है। सो मेडिटरेनियन सी का जो ट्रेड है उसमें इटली का जो कंपटीशन है वो किससे है? फ्रांस से है और बल्कान रीजन से। दोनों जगह इटली को जो है वो कंट्रोल करना है, ठीक है। Italy also feared that Austria might fall under German influence and compromise the territorial integrity of Italy. देखिए नेक्स्ट इटली की समस्या क्या है कि ऑस्ट्रिया जो है वो जर्मन इन्फ्लुएंस में आ गया। अब मान लीजिए germany धीरे-धीरे शक्ति बढ़ा रहा है, ठीक है। वैसे देखिए 1924 तक तो, 1924-25 तक तो किसी को उम्मीद नहीं थी कि germany अगले 50 साल में रिकवर कर सकता है, लेकिन डावेस प्लान के बाद धीरे धीरे जो है वो germany की इकोनॉमी रिकवर हुई और यंगर प्लान के बाद तो काफ़ी हद तक रिकवर कर गई। फिर लॉसेन की कॉन्फ्रेंस के बाद तो उसके रेपरेशंस माफ़ी कर दिए गए, लेकिन तब तक हिटलर शक्ति में आ चुका था। हिटलर शक्ति में आया, वो डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस से हटा, लीग ऑफ नेशन से हटा, और फिर उसके बाद का फेज है ना, फिर फिर इटली की पॉलिसी पूरी तरह बदल गई। लेकिन 1923-24 में germany जो है वो धीरे धीरे रिकवर करने लगा, 25-26 तक आते आते। तो अब इटली के लिए खतरा ये था कि अगर germany ने ऑस्ट्रिया को कवर किया तो एल्प्स तक आ जाएगा वो, ठीक है, और एल्प्स तक जैसी आया तो फिर उसके बाद germany जो है वो इटली से भड़क खा ही रखा है। क्यों? क्योंकि इटली ने ट्रिपल अलायंस तोड़ा था और ट्रिपल अंटॉन्ट में शामिल हुआ था। दैट मीन्स इटली के लिए खतरा ये है कि germany अब की बार हमारे साथ अलायंस ना करके हो सकता है कि हमारे ऊपर जो है वो टेरिटोरियल एक्सपेंशन करे। तो इटली के लिए ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि अगर germany ऑस्ट्रिया को अपने कंट्रोल में लेता है तो बस एल्प्स पार करने की बात है, फिर तो उसके बाद वो इटालियन पेनिनसुला में एंटर कर जाएगा। दैट मीन्स इटली के लिए ऑस्ट्रिया को germany के खिलाफ बफर बनाना बहुत जरूरी है, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखिएगा, Italy also feared that Austria might fall under German influence and compromise the territorial integrity of Italy. Mussolini mainly relied on the diplomatic means to manage these problems. अब डिप्लोमेटिक मींस किस तरह देखिए, he participated in Locarno conference 1925 but was not satisfied as the agreement signed did not guarantee the Italian frontier with Austria. ठीक है, लोकार्नो कॉन्फ्रेंस तो उसने शाम, मतलब शामिल हुआ लोकार्नो कॉन्फ्रेंस में, लेकिन ऑस्ट्रिया के साथ इटली की जो बाउंड्रीज हैं उसके लिए कुछ खास फैसला नहीं हुआ, क्योंकि इटली चाहता था कि वहां पर सेना लगा दी जाए, फेंसिंग की, की जाए, यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल वहां पर एस्टेब्लिश किया जाए, इटली की डिमांड थी। लेकिन लाइन ऑफ कंट्रोल एस्टेब्लिश मतलब लाइन ऑफ कंट्रोल तो बाद में वर्ड यूज हुआ है, लेकिन इटली जो है वो इसी तरह का कुछ चाहता था कि ऐसा कुछ प्रोविजन निकल कर आए जहां से मेरी मतलब इटली की बाउंड्रीज जो हैं वो सिक्योर रहें, ठीक है। He improved relations with Greece, Hungary and especially Albania, the southern neighbour of rival Yugoslavia. अब युगोस्लाविया से समस्या है क्योंकि इटली का कुछ रीजन जो है वो सर्बिया में गया, ठीक है, और अब देखिए पुरानी दुश्मनी भी है इटली और सर्बिया की, ठीक है। स्लेविक भाषा बोलने वाले रीजन मतलब लोग रह रहे हैं किसमें, युगोस्लाविया में, और वहां पर माइनॉरिटी है इटालियन लोगों की, तो उनके साथ जो है वो जाति हो रही है, उस जाति का बदला इटली लेना चाहता है। अब ये तो है सोशल कारण, लेकिन इकोनॉमिकल कारण क्या है कि जो युगोस्लाविया है उसके पास क्या आ गई है, मेडिटरेनियन में coast line. That means Yugoslavia भी अब धीरे धीरे अपने आप को एक बड़ी मेडिटरेनियन में, मेडिटरेनियन ट्रेड में एक बड़े जो है वो शक्ति के रूप में एस्टेब्लिश कर रहा है, जो कि इटली के लिए खतरा है साफ साफ। जो इटालियन ट्रेडर्स है उनके लिए समस्या है, तो युगोस्लाविया को कमजोर करना इटली के लिए इकोनॉमिकली भी जरूरी है, प्लस जो इटालियन माइनॉरिटी युगोस्लाविया में उनके साथ जो बदतमीजी हो रही है उसका जवाब भी इटली के लिए देना बहुत जरूरी है। इसलिए इटली ने युगोस्लाविया के दुश्मन जो थे उनसे हाथ मिला लिया, यानी, यानी कि हंगरी, और एक और मेडिटरेनियन में कोस्ट लाइन जिसके पास है अल्बेनिया। ठीक है, सो आई होप ये कंट्रीज, ये कोस्ट लाइन्स आपको समझ आ रही होगी, क्योंकि मैंने डिटेल में मैप आपको समझाए हैं ये, है ना। This gave important leverage to Italy in the Balkans. So Greece, Greece के पास भी कोस्ट लाइन है, अल्बेनिया के पास भी कोस्ट लाइन है, और हंगरी के पास कोस्ट लाइन नहीं है, लेकिन हंगरी जो है वो दुश्मन जरूर है किसका, युगोस्लाविया का, क्योंकि हंगरी ऑस्ट्रिया हंगेरियन एम्पायर से ही टूट कर निकला है और उनकी राइवलरी तो है ही सर्बियन लोगों से, राइट। तो यहां पर देखिए इनडायरेक्टली सेंट्रल फोर्सेस की तरफ रुझान जो है वो जाता हुआ नजर आ रहा है हमें किसका, इटली का। लेकिन खुले तौर पर germany का साथ नहीं दिया अभी, हंगरी का साथ दिया है, लेकिन ऑस्ट्रिया का साथ नहीं दिया, क्योंकि ऑस्ट्रिया से तो बाउंड्री का डिस्प्यूट उठ खड़ा होगा। आगे देखते हैं। Now relations with Britain were also strengthened. अब ब्रिटेन से रिलेशन बनाना जरूरी है, क्यों? क्योंकि फ्रांस को अगर कंटेंट रखना है और फ्रांस के साथ ऐसी ट्रीटीज करनी है कि मेडिटरेनियन का ट्रेड जो है वो उसमें घाटा इटली को ना हो, तो ब्रिटेन के रास्ते फ्रांस को कंटेन किया जा सकता है। ठीक है, सो ब्रिटेन से दोस्ती बनानी जरूरी है। Mussolini supported the British demand that Turkey should hand over the hand over the Mosul province of Iraq and in return the British gave Italy a small part of Somaliland. अब देखिए जो इथियोपिया है, ठीक है, उसके साइड में जो सोमालीलैंड वाला रीजन है उस पर जो इथियोपियन शासक की लड़ाई तो इटली के साथ हुई थी पहले भी, ठीक है, और ब्रिटेन ने तब साथ भी दिया था। अब ब्रिटेन ने क्या किया कि सोमालीलैंड वाले रीजन दे दिया इटली को, और इटली ने सपोर्ट किया कि जो मोसुल वाला रीजन है, अगर आप इराक का मैप खोलकर देखेंगे या गूगल पर सर्च करेंगे मोसुल को, तो आप पाएंगे कि नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, इराक के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में टर्की की बाउंड्री से लगता हुआ एरिया है मोसुल। तो मोसुल वाला एरिया है वो Turkey, Turkey should hand over the Mosul province to Iraq, वो एरिया जो है वो इराक को दे दिया जाए। तो अब वो मोसुल वाला क्षेत्र इराक के पास है, तब वो नहीं था। आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे कि ट्रीटी ऑफ सेवरेस में इराक किसको मिला था, फ्रांस या ब्रिटेन को? ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, to prevent Austria falling under the influence of Nazi Germany, Mussolini supported the anti Nazi government of chancellor Dollfuss. अब चांसलर डोल्फस एक एंटी नाजी गवर्नमेंट बनाकर बैठे हुए थे कहां पर, ऑस्ट्रिया में, जिनको बाद में मार भी दिया गया था, ठीक है। और वो नाजी यानी कि नाजी सरकार के खिलाफ थे, क्योंकि नाजी सरकार क्लियरली बोल रही थी ऑस्ट्रिया का तो हम आज नहीं तो कल उनको अपने साथ जोड़ ही लेंगे, क्योंकि वो भी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग ही हैं। क्योंकि नाजी पार्टी और ख़ासतौर पर नाजी पार्टी का लीडर हिटलर जो शक्ति में आया था वो यही प्रोपेगेंडा के साथ आया था कि हमारे साथ ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज में अत्याचार हुआ है, जर्मन भाषा बोलने वाले लोगों को अलग-अलग देशों में बांट दिया गया है, उन सबको जो है वो डचलैंड का हिस्सा बनाना या थर्ड राइख का हिस्सा बनाना बहुत जरूरी है, ठीक है। So to prevent Austria falling under influence of Nazi Germany, Mussolini supported the anti-Nazi government of Chancellor Dollfuss. When Dollfuss was murdered in July 1934, it was Italian troops, Italian troop mobilization on the frontier, they prevent Austrian Nazis from seizing the power. अब देखिए, अब जरूरी नहीं है कि नाजीज जो है वो केवल germany में थे, नाजीज जो है वो ऑस्ट्रिया में भी थे, क्योंकि नाजी बेसिकली है क्या, जर्मन नेशनलाइजेशन को आप नाजी या Nazism कह सकते हैं, ठीक है, या जर्मन Fascism को आप Nazism कह सकते हैं। सो जो जर्मन लोग हैं वो ऑस्ट्रिया में भी हैं और वो चाहते हैं कि वो germany के साथ जुड़ जाए। तो जब चांसलर डोल्फुस को मार दिया गया, छोटे से कद के थे, काफ़ी एनर्जेटिक और काफ़ी एम्बिशियस व्यक्ति थे, लेकिन उनको एग्जीक्यूट, उनको असैसिनेट कर दिया गया। उनके असैसिनेशन के बाद वो जो नासिस, नाजी वादी लोग जो हैं ऑस्ट्रिया के, वो अब शक्ति में आना चाहते थे। तो इटालियन फोर्सेस ने उनको शक्ति में आने से रोका और ऑस्ट्रिया को germany का हिस्सा बनने से रोका, ठीक है। जुलाई 1934 की बात है ये। The anti German stand by Mussolini improved relations between Italy and France. अब मुसोलिनी ने क्लियरली जो है वो germany के खिलाफ स्टैंड ले लिया था या एंटी नाजी स्टैंड ले लिया था, तो इस बात से फ्रांस को कॉन्फिडेंस आ गया कि नहीं, ये हमारे साथ है, ये अलाइज के साथ ही है, ठीक है। तो फ्रांस भी अब धीरे-धीरे जो है वो इटली के साथ रिलेशन सुधारने में जुड़ गया, right. However, so his international credibility had reached very high, Mussolini was not satisfied. The success were too little and too slow. अब यहां पर आता है पॉइंट, मुसोलिनी अपनी सक्सेस से खुश नहीं था। मुसोलिनी अपने जो पॉलिटिकल सुपीरियॉरिटी थी उसकी और जो टेरिटोरियल कंट्रोल था उससे खुश नहीं था।
मैंने आपको बोला ना, नेशनलिज्म का यूज तो ब्रिटेन ने, यूएस ने, फ्रांस ने, भारत ने, सबने किया है, लेकिन जिस दर से, जिस रेट से नेशनलिज्म को पॉपुलराइज किया और जितना इंटेंसिटी से नेशनलिज्म को पॉपुलराइज किया है, उसको फासिज्म का टर्म दे दिया जीतने वाली शक्ति ने, उसको एक नेगेटिव चीज बता दी, जबकि वही सेम चीज ब्रिटेन भी कर रहा था। ब्रिटेन भी अपने लोगों को अपने देश के लिए मरने के लिए जो है वो उकसाता रहा है समय समय में, राइट। यूएस भी कई तरीके से, अब देखिए इसी चीज में मीडिया भी काम आता है, फिल्म्स बनती हैं आज भी, ठीक है। जो आर्मी है उसको डेकोरेट किया जाता है कि युद्ध में सेना जो है वो जान देती है अपनी, सेना बहुत महान चीज है, ठीक है। वैसे सेना बहुत महान चीज है, लेकिन जो प्रोपेगेंडा की तरह यूज किया जाता है ना, क्योंकि जब सैनिक मरता है ना तो मरता तो गरीब का बच्चा ही है ना अल्टीमेटली। जिनके इकोनॉमिक गेन्स होते हैं, जिनको पॉलिटिकल गेन्स होते हैं, वो तो अपने बंकर्स में बैठे हैं, समय आने पर वो न्यूक्लियर बंकर्स में छुप जाएँगे, सैनिक और आम जनता फिर भी मरेगी, ध्यान रखिएगा बात ये, ठीक है। सो ये प्रोपेगेंडा हर देश में चल रहा था, लेकिन जीतने, मैंने बोला ना इतिहास जीतने वाली शक्ति लिखती है, ठीक है। आगे देखिए, अब ये तो है आपका 1923 से 34, जिसमें धीरे-धीरे एंटी नाजी अप्रोच रही किसकी, इटली की। और पहले उसने रिलेशंस बनाए हंगरी, ग्रीस, अल्बेनिया से, फिर उसके बाद उन्होंने रिलेशंस बनाए फ्रांस और ब्रिटेन के साथ, ठीक है। अब देखते हैं किस तरह उसकी पॉलिसीज तुरंत चेंज हो गई मुसोलिनी की। Now partly because post 1934 देखते हैं, partly because of his inability to get any major success and partly because he thought that Britain and France were not supporting him enough, Mussolini realized that friendship with Germany was a better alternative. अब देखिए, जैसे ही शक्ति में आया कौन, germany. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी germany बहुत डेडली फोर्स था, वो तो germany को 3-4 डायरेक्शन से फंसा के रखा हुआ था। रशिया ने एक साइड फंसाया हुआ था, ब्रिटेन, फ्रांस, बेल्जियम ने वेस्टर्न फ्रंट में फंसा के रखा हुआ था, और नीचे ऑस्ट्रिया था तो उसके साथ, लेकिन ऑस्ट्रिया को बचाने के चक्कर में germany को अपने रिसोर्सेज वहां पर भेजने पड़ते थे। तो germany की एक्चुअली मदद नहीं कर रहा था, germany को घसीट रहा था ऑस्ट्रिया, राइट। लेकिन अब फिर से जो है वो जर्मन नेशनलिज्म जागा था और germany फिर से जो है वो एकत्रित हो रहा था, शक्ति में आ रहा था। सो इटली ने इस बार सोचा कि नहीं, ब्रिटेन और फ्रांस के साथ नहीं जुड़ना, germany के साथ जुड़ना है, क्योंकि germany जो है वो अब की बार जो उठेगा, उभरेगा, ठीक है, तो अब की बार जरूर जीतेगा germany. सो इटली ने इस बार germany का साथ देने की कोशिश करी। So after the rise of Hitler in Germany, Italy ने तुरंत अपनी पॉलिसीज चेंज कर दी और अब वो प्रो नाजी हो गया।
ठीक है। So partly because of his inability to get any major success and partly because he thought that Britain कोई मेजर सक्सेस नहीं मिल रही थी उसे, उसके अलावा ब्रिटेन और फ्रांस भी उसे कुछ खास सपोर्ट नहीं कर रहे थे, यानी उसको मार्केट नहीं प्रोवाइड कर रहे थे, उसको इंडस्ट्रियल हेल्प नहीं दे रहे थे, उसको टेक्नोलॉजी नहीं प्रोवाइड कर रहे थे। तो उसको लगा कि नहीं, germany से हाथ मिलाने में फ़ायदा है, क्योंकि germany की इकॉनमी भी रिकवर हो गई है, germany ने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स भी बहुत कर ली, ठीक है, germany का साथ देना अभी सबसे बेस्ट रहेगा। And as the friendship between Germany and Italy increased, so did Mussolini's assertiveness. He became more vocal, openly defied the League, and even conducted open acts of aggression like invasion of Ethiopia and Albania. ठीक है, अब देखिए मुसोलिनी ने साथ मिला लिया, हाथ मिला लिया हिटलर से। मुसोलिनी को आ गया कॉन्फिडेंस, क्योंकि हिटलर ने दिखाया है कि मेरे पास देखो, मैंने रशिया, germany चुप नहीं बैठा था, germany पहले रशिया के साथ लगा हुआ है, ट्रीटी ऑफ रपलो, रशिया के साथ लगकर जो है वो सेना उन्होंने, हथियार उन्होंने बना लिए। ठीक है, रशिया ने अपनी सैनिकों को एक लाख से बढ़ाकर छह लाख तक कर लिया। वो तो नाम के छह लाख थे, मिलियन सैनिक इकट्ठा हो गए थे रशिया में, sorry not Russia but Germany में। कंस्क्रिप्शन जो है वो germany ने कंपलसरी कर दिया था। germany ने नए तरीके के एयरक्राफ्ट, नए तरीके की सबमरीन्स डेवलप कर ली थी, U boats, right. So Italy आ गया पूरा कॉन्फिडेंस में कि इस बार germany ने बेहतरीन तैयारी कर रखी है और वॉर प्लान्स वगैरह पूरे डिटेल्ड वॉर प्लान्स बनाने में तो germany माहिर था ही। और इटली ने पूरा प्लान कर रखा था कि रशिया को कैसे कंटेन करना है, फ्रांस को कैसे कंटेन करना है, ब्रिटेन यूएस को कैसे कंटेन करना है। germany ने प्लान कर रखा था। इटली को यह प्लान पसंद आ गया। आगे जब मैं आपको वर्ल्ड वॉर कराऊंगा ना डिटेल में, तब मैं आपको बताऊंगा कि germany ने कितने पहले से प्लानिंग कर रखी थी। ठीक है, युद्ध इनेविटेबल है या नहीं, क्योंकि ये सवाल बनता है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का भी बनेगा कि क्या युद्ध इनेविटेबल था या नहीं, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का भी बनेगा क्या युद्ध इनेविटेबल था या नहीं, रशियन रेवोल्यूशन का भी बनता है क्या वो इनेविटेबल था या नहीं। ठीक है, तो ये सवाल बहुत ज़रूरी है। सो वहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह germany ने पहले से तैयारियां कर रखी थी। पॉइंट्स उठाएंगे हम, एग्जाम्पल्स उठाएंगे। तो इटली को वो तैयारियां समझ आई और इटली ने germany का साथ दिया। और इट, जो मुसोलिनी है फिर वो कॉन्फिडेंस में आ गया कि अब मैं, क्योंकि उसको पता था कि लीग ऑफ नेशंस कमज़ोर है, अगर मैं इथियोपिया पर अटैक करता हूं तो वो आएंगे नहीं मदद करने। क्यों? क्योंकि अभी जो लीग ऑफ नेशंस हैं वो अपने खुद के पॉलिटिकल गेम्स में उलझे हुए हैं। ठीक है, ब्रिटेन का जो एम्पायर है वो भारत में बहुत अनस्टेबल है। ठीक है, उसके अलावा फ्रांस जो है वो भी अपनी समस्याओं से गुजर रहा है, क्योंकि पहली बात तो उनको यूएस का उधार चुकाने को बहुत है, है ना। यूएस ने भी तो अपने, अ, मतलब डेप्ट में फंसाए हुआ है उन्हें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, so effects on the international relations. अब इनका मुसोलिनी की पॉलिसीज का इंटरनेशनल रिलेशंस पर क्या असर पड़ता है।
Now Mussolini's aggressive approach in the later years of 1930s led to two major negative repercussions on the international arena. 1930 Germany के साथ हाथ मिलाने के बाद जो अग्रेसिव अप्रोच मुसोलिनी ने अपनाई है उससे दो समस्याएँ देखते हैं क्या क्या हुई। पहला पॉइंट देखिएगा, Mussolini was the first one to challenge the League and demonstrated the ineffectiveness of collective security. अब जो लीग जो कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करती थी कि अगर कोई लीग के मेंबर्स, अगर कोई देश किसी दूसरे देश पर अटैक करता है तो बाकी सब उसकी मदद को उतरेंगे, ऐसा हुआ नहीं। इथियोपिया और अल्बेनिया पर अटैक किया गया। इथियोपिया तो चलो फिर भी अफ्रीकन कॉलोनी थी, अल्बेनिया तो यूरोप का देश था, उस पर जब खुले में अटैक किया गया इटली द्वारा तो ना ही फ्रांस मदद करने आया ना ही ब्रिटेन मदद करने आया। क्यों? क्योंकि बल्कान, बल्कान रीजन को, बल्कान रीजन में डिस्प्यूट जितना बना रहे उतना ही फायदा है किसे, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज को। क्योंकि मैंने आपको बताया ना, बल्कान रीजन से टर्की जुड़ जाता है और टर्की से साउथ ईस्ट एशिया तक पूरा जो है वो एक सीधा ट्रेड रूट है, ठीक है, जमीनी मार्ग से भी और समुद्री मार्ग से भी। तो बल्कान रीजन में अगर डिस्प्यूट बना रहे तो कैपिटलिस्ट लोगों के लिए फायदा है। तो इसीलिए जब इटली ने अल्बेनिया पर अटैक किया तो कोई आगे नहीं आया। उसके अलावा इटली ने जब इथियोपिया पर अटैक करा तो कोई आगे नहीं आया, क्योंकि इथियोपिया के पास कोस्ट लाइन नहीं है और ब्रिटेन और फ्रांस को केवल कोस्ट लाइन से मतलब है, उनकी कोस्ट लाइन प्रोटेक्टेड है, तो उतना ही हिस्सा रेड सी का वहां पर काम का है कोस्ट लाइन वाला, और जो कायरो वाला रीजन है केवल वही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, नाइल की बात करें तो, राइट। सो उतना हिस्सा जो है वो फ्रांस और ब्रिटेन ने अपने प्रोटेक्शन में रखा हुआ है, तो इथियोपिया में कुछ मर्जी करो। सो that means यहाँ पर लीग ऑफ नेशंस की इनइफेक्टिवनेस समझ आ गई कि इनके जब तक आप ब्रिटेन और फ्रांस के डायरेक्टली जो है वो उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को नहीं छेड़ेंगे तब तक वो नहीं कुछ करेंगे। मान लीजिए इटली अगर भारत पर अटैक करता, मान लीजिए सूरत या बंबई जैसे बड़े पोर्ट टाउन्स को अगर कंट्रोल में करने की कोशिश करता तो ब्रिटेन तुरंत उतरता युद्ध में, राइट। मान लीजिए कि अगर इटली जो है वो फ्रांस की इंडो चाइना यानी कि वियतनाम, लाओस, कंबोडिया पर अटैक करता तो फ्रांस तुरंत स्टेप लेता, क्योंकि वो उनके लिए इकोनॉमिकली बहुत वाइटल है। या मान लीजिए रेड सी वाले जो पोर्ट टाउन्स हैं इथियोपिया के अलावा, उन सारे पोर्ट टाउन्स को सीज करने की कोशिश इटली करता तो फ्रांस और ब्रिटेन जरूर रिएक्ट करते। तो यहां से पता चला कि ये जो लीग ऑफ नेशंस है ये नाम नाम की है, अगर डायरेक्टली आप इनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को नहीं छेड़ेंगे ना तो ब्रिटेन और फ्रांस नहीं उतरेंगे, क्योंकि युद्ध मैंने आपको हमेशा से बताया is always bad for business, है ना। So Mussolini was the first one to challenge the League and demonstrated the ineffectiveness of collective security. League को चैलेंज करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? Mussolini, right.
The League appeared helpless in front of Italian aggression which eroded its authority. अब एक बार इटली ने अग्रेशन दिखा दिया और लीग ने कोई भी साथ नहीं दिया या इटालियन अग्रेशन को कंडेम नहीं किया, तो फिर उसके बाद तो अन्य शक्तियाँ भी, और germany के लिए रास्ता खुल गया ना। अब अब germany के लिए रास्ता क्लियर हो गया, अब germany भी खुलकर डिफाई कर सकता है लीग की बातों को, इसलिए germany ने बहुत ओपनली वॉकआउट कर दिया कॉन्फ्रेंस से। कौन सी? डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस से। खैर वो घटनाएँ पहले घटी, लेकिन वो भाव तो आ ही गया था कि लीग कमजोर हो चुकी है, है ना, उसको एग्जाम्पलीफाई कर दिया इटली ने, right. This also gave signal to Hitler that if and when he needed he too could use military in fulfilling his aims. तो हिटलर के लिए प्रेसिडेंस क्रिएट हो गई कि अगर वो चाहे तो सैन्य मदद लेकर अपने एम्स को पूरा कर सकता है। आगे उनके एग्जांपल्स देखेंगे। Hitler did not criticise Italian invasion of Ethiopia. Hitler ने इटालियन इन्वेजन इथियोपिया के लिए कुछ नहीं कहा। इससे यह बात भी क्लियर हो गई कि हिटलर जो है वो इटली के साथ है, ठीक है। This increase the trust between the two fascist states, कौन कौन से? Italy and Germany, and they began to draw draw close together, paving the way for the signing of many agreements between the two. अब देखिए इससे कई सारे एग्रीमेंट साइन हुए germany और इटली के बीच में, जैसे कि द रोम बर्लिन एक्सेस, यानी germany और इटली ने आपस में एक एक्सेस क्रिएट किया, ठीक है, एक अलायंस क्रिएट किया। द एंटी कॉमिंटर्न पैक्ट, ये पहले इनिशियली germany ने जापान से साइन किया था, फिर उसके बाद इटली ने ज्वाइन किया। सो एंटी कॉमिंटर्न पैक्ट क्या है? रशिया के खिलाफ। सो सेंट्रल यूरोप में germany शक्ति में आ रहा है और germany आज नहीं तो कल ऑस्ट्रिया को धरेगा ही धरेगा, ये बात इटली को पता थी। लेकिन इटली के साथ भी हाथ मिला लिया तो पूरी सेंट्रल यूरोपियन शक्तियाँ एक साथ हो गई। अब सेंट्रल यूरोपियन शक्तियाँ एक साथ हो गई तो अब जो बल्कान्स है उनके सामने कोई बड़ा चारा रहा नहीं। अब इधर बीच में कौन है? रशिया है। अब रशिया के उधर जापान है, जापान से भी हाथ मिला लिया। तो अब जापान को, जापान एक साइड से रशिया को एंगेज कर सकता है, दूसरी तरफ ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रिया हंगरी और germany रशिया को एंगेज कर सकते हैं। मेडिटेरेनियन में इटली जो है वो फ्रांस को और ग्रीस को एंगेज करके रख सकता है, ठीक है। सो धीरे धीरे जो है वो अब फिर से जैसे वर्ल्ड वॉर वन से पहले अलायंसेस क्रिएट हुए थे ना और क्लियर हो गया था कि कौन किसका साथ देगा युद्ध में, वैसा फिर से होने लगा। Rome Berlin axis, the anti Comintern pact 1937 along with Japan and the pact of steel. अब ये पैक्ट ऑफ स्टील मई 1939 में हुआ है germany और इटली के बीच में, जिसमें क्लियरली germany ने खुली जो है वो शह दी थी इटली को कि तुम्हें हम मिलिट्री हेल्प भी प्रोवाइड करेंगे, टेक्नोलॉजिकल भी, इंटेलिजेंस सारी हेल्प देंगे, जिसको पैक्ट ऑफ स्टील कहा गया।
ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सो यहां पर तीन शक्तियां जुड़ गई आपस में, कौन कौन सी? germany, इटली और जापान। आगे देखिए, now these agreements became a major reason for the war as they created a coalition of fascist countries and gave them the impression that together they could pursue their expansionist goals without facing much resistance from either Britain or France, two powers that had the ability to contain them. Germany, Italy, Japan जुड़ गए और ये बात क्लियर हो गई कि अब कोई नहीं है रोकने वाला। तो उधर से जापान ने अपना एक्सपेंशन 1932 से शुरू करा गया था, मंचूरिया का पकड़ा उन्होंने, अब वो धीरे धीरे साउथ ईस्ट एशिया में एक्सपेंड करना शुरू कर रहे हैं। ठीक है, इटली ने इथियोपिया को कंट्रोल किया और इटली भी अपना एक्सपेंशन बढ़ा रहा है, और germany अब ऑस्ट्रिया पर प्रेशर डाल रहा है, germany चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड पर प्रेशर डाल रहा है। ठीक है, सो और ये सब घटनाएं घट रही हैं और जो एलाइज हैं, जो लीग ऑफ नेशंस है, वो कुछ नहीं कर रहा। दैट मीन्स ये बात क्लियर हो गई कि लीग ऑफ नेशंस जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है और वो डर रहे हैं हमसे, राइट। सो दैट डर तो नहीं रहे हैं, लेकिन उनके देखिए ये जो फासिस्ट राष्ट्र है ना, ये बच बच के खेल रहे थे, ये डायरेक्टली फ्रांस और ब्रिटेन के डायरेक्टली जो है वो इकोनॉमिक गेन्स को हानि नहीं पहुंचा रहे थे या इकोनॉमिक उनके जो इंटरेस्ट है उनको हानि नहीं पहुंचा रहे थे। ठीक है, वो न्यूट्रल जोन्स को धीरे धीरे एक्वायर कर रहे थे, लेकिन उनके एक्सपेंशन, उनके अग्रेसिव एक्सपेंशन के खिलाफ ये शक्तियां कुछ नहीं कर पा रही थी। ठीक है, आगे देखते हैं, अब बात करते हैं germany की। ठीक है, Hitler emerges on the international scene. अब हिटलर जो है वो शक्ति में आया। आइए देखते हैं हिटलर के एम क्या थे, एम्स ऑफ हिटलर। पहला पॉइंट देखिएगा, unlike Mussolini, Hitler was very clear right from the beginning about his diplomatic goals. Mussolini was not clear, right, क्योंकि मैंने आपको बताया ना मुसोलिनी को श्योर नहीं था, क्योंकि germany कमजोर था और ब्रिटेन और फ्रांस ने कुछ खास साथ दिया नहीं था, तो मुसोलिनी कंफ्यूज था कि किसका साथ दे। ठीक है, लेकिन हिटलर जो है वो क्लियर था, हिटलर को पता था कि मुझे क्या चाहिए। आइए देखते हैं हिटलर के एम क्या थे। पहला पॉइंट है to end the entire German provisions of the treaty of Versailles. Treaty of Versailles में जिस तरह germany को इकोनॉमिकली पॉलिटिकली बांध कर रख दिया गया था, वो जो बंदिशें हैं ट्रीटी ऑफ वर्सलीज की वो तोड़नी है, यानी ट्रीटी ऑफ वर्सलीज को नल करवाना है। उसके बाद to build Germany into a strong military power. अब देखिए ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में तो कहा गया था कि लाख सैनिक आप रख सकते हैं, तो अगर ट्रीटी ऑफ वर्सलीज नल हो गई तो उसके बाद तो मिलिट्री शक्ति बढ़ेगी ही germany की। To bring all the German speaking people inside the Reich by annexing Austria and seizing territory from Czechoslovakia and Poland. Next चीज, जितने भी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग हैं ऑस्ट्रिया में, चेकोस्लोवाकिया में और पोलैंड में, उन सबको जोड़ना है और फिर से germany को एक मतलब यूनिफाइड राष्ट्र के रूप में एस्टेब्लिश करना है। तो इसको थर्ड राइख कहा उसने। राइख शब्द का मतलब होता है एम्पायर। सेकेंड राइख था आपका कौन सा? सेकेंड राइख था आपका, इससे पहले जो एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। और फर्स्ट राइख था आपका Hungarian empire, sorry not Hungarian, Holy Roman Empire, ठीक है। सेकेंड राइख था आपका जो 1871 के बाद जो germany एस्टेब्लिश हुआ है, होली रोमन एम्पायर को जो प्रूशिया ने राष्ट्र के रूप में एस्टेब्लिश किया है, तो germany जो एस्टेब्लिश हुआ है that was the Second Reich. First Reich क्या था? पहला एम्पायर था होली रोमन एम्पायर। अब थर्ड राइख यानी तीसरा एम्पायर एस्टेब्लिश करा germany का किसने? हिटलर ने। और वो तीसरे राइख में हिटलर जो है वो चाहता था कि जितने भी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग हैं वो आपस में जुड़ जाए। अब यहाँ पर जो इतिहासकार है ना, उनके दो मत हैं। एक मत इतिहासकार का ये कहता है कि हिटलर केवल वहीं नहीं रुकना चाहता था, हिटलर चाहता था कि ज़्यादातर हिस्सा यूरोप का germany में जुड़ जाए ताकि कोई और बड़ी शक्ति यूरोप में ना रहे जो फ्यूचर में germany को चैलेंज करे। दूसरा इतिहास का ग्रुप ये कहता है कि हिटलर ऐसा नहीं चाहता था, हिटलर के पास इनफ लैंड, germany को केवल जर्मन भाषा बोलने वाले लोगों को जोड़ दिया जाए तो उससे भी इनफ लैंड आ जाता है। क्यों? क्योंकि हिटलर ने जो जीनोसाइड करवाया, जो लोगों को मरवाया है, उसके पीछे एक तर्क जो है वो ये दिया गया हिटलर द्वारा कि ये नॉन जर्मन लोग हैं, इन सबको मरवा दो और हम केवल एक, एक ऐसा देश बनाएँगे जिसमें केवल जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहेंगे। क्योंकि देखिए ये भाषा भाषा वाला खेल ही तो चल रहा है ना यूरोप में, इतने समय से लड़ाई है क्या यूरोप में? जो मेजोरिटी मतलब एक देश जो है वो इसीलिए, इसीलिए ही स्ट्रांग है क्योंकि वहाँ पर सभी जो है वो सिमिलर एथनिसिटी के लोग रहते हैं। ब्रिटेन इसलिए स्ट्रांग है, वैसे ब्रिटेन मेनलैंड यूरोप से अलग है इसलिए भी स्ट्रांग है, लेकिन सभी लोग जो है वो अंग्रेजी भाषा बोलते हैं। उसी तरह फ्रांस में सभी फ्रेंच हैं, स्पेन में सभी हिस्पैनिक हैं, पुर्तगाल में सभी हिस्पैनिक हैं। लेकिन ये जो छोटे-छोटे देश हैं सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप के, ये मल्टी एथनिक हैं, तो इनकी कमजोरी का कारण ये भी है। इसीलिए जर-, हिटलर ये चाहता था कि एक ऐसा देश हो जो कि मल्टी एथनिक ना हो, सभी जर्मन्स हो। इसीलिए अगर सभी जर्मन्स होंगे germany में तभी germany जो है वो एक स्ट्रांग राष्ट्र के रूप में उभरेगा, जैसे फ्रांस, स्पेन, ब्रिटेन स्ट्रांग राष्ट्र है, राइट। इसलिए उसने नॉन जर्मन लोगों को मरवाना शुरू करवा दिया। खैर आगे देखेंगे और भी पॉलिटिकल उसके पीछे एजेंडा छुपे हैं, ठीक है, केवल यही नहीं है। आगे बढ़ते हैं। मैनी हिस्टोरियंस, यही पॉइंट जो मैंने समझाया, right, many historians argue that Hitler would not have stopped only at annexing Austria and parts of Czechoslovakia and Poland, but would have followed it further territorial expansion to give Germans what he called Lebensraum. Lebensraum यानी लिविंग स्पेस। जर्मन्स को लिविंग स्पेस देना चाहता था, ज्यादा से ज्यादा यूरोप के हिस्से में केवल जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहें, बाकी सभी जो भी एथनिसिटीज हैं उनको खत्म कर दिया जाए। ऑलराइट, दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू देखिए, people argue that Germany needed more territory To grow, and this could be achieved only by removing the inferior races in East Central Europe and colonizing it by German population. However, other historians disagree and claim that there is no conclusive evidence about Hitler's ultimate territorial aims, as he never had any detailed plans worked out for acquiring Lebensraum. So Lebensraum मैंने आपको बताया यानी कि लिविंग स्पेस। सो ये जो होलोकास्ट किया गया और बड़े लेवल पर सिविलियंस को मारा गया जर्मन द्वारा, ऐसा इसलिए कर रहे थे, तर्क ये दिया जाता है कि ऐसा germany इसलिए कर रहा था ताकि जो नॉन जर्मन लोग हैं उनकी पॉपुलेशन को ख़त्म किया जा सके, ताकि जर्मन पॉपुलेशन को रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जगह मिले, राइट। अगर एथनिसिटी ही नेशन बिल्डिंग का गेम है तो सबसे स्ट्रॉन्गर नेशन, नेशन कौन सा होगा यूरोप में जिसके पास सबसे ज़्यादा बड़ी टेरिटरी होगी, एक सेंस ये भी बनती है, राइट। और जो मल्टी एथनिक नहीं होगा, यानी कि जिसमें मेजॉरिटी जो है वो एक ही एथनिसिटी की होगी, ये सेंस भी डेवलप थी germany के अंदर। सो इसीलिए तर्क दिया जाता है। लेकिन दूसरी साइड इतिहासकारों का एक और तर्क ये है कि हमें कभी भी ना ही हिटलर और ना ही उसके नाजी पार्टी के अन्य जो स्ट्रेटेजिस्ट थे उनके द्वारा कोई भी इस तरह का डिटेल्ड प्लान हमें नहीं मिलता है जिसमें क्लियरली जो है वो ये चीज़ मेंशन्ड हो कि लोगों को मारा इसीलिए ही जा रहा है, ठीक है, या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ज़्यादा से ज़्यादा अदर रेसेस और ज़्यादा से ज़्यादा अदर एथनिसिटी को ख़त्म कर दिया जाए ताकि उनकी जगह जर्मन्स ले सके और germany को, जर्मन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा टेरिटरी मिले। इसके लिए कोई डिटेल्ड प्लान अवेलेबल नहीं था, अगर था भी तो मिला नहीं, राइट। और मैक्सिमम हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि ऐसा नहीं था। क्यों? क्योंकि जर्मन्स की आदत थी बहुत डिटेल में प्लान बनाना, और अगर हाई कमांड का कोई एक, अगर कोई मिशन है तो उसके लिए बहुत सारे जो है वो इंटेलेक्चुअल्स प्लान बनाते थे। यानी मान लीजिए कि अगर कोई मिलिट्री मिशन है germany का, नाजी पार्टी का कोई मिलिट्री मिशन है, तो नाजी पार्टी के कई सारी कमांडर्स जो है वो अपने अपने तरफ से कई सारे प्लान्स तैयार करेंगे और जो हाई कमांड है फिर फाइनली उन प्लान्स में से जो बेस्ट पॉसिबल प्लान होगा उसको सेलेक्ट करेगा, राइट। जिस तरह फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी हुआ था, मैंने बोला था ना 1905 में ही प्लान जो है वो प्लान ऑफ एक्शन प्रिपेयर्ड था कि टू फ्रंट वॉर किस तरह लड़ा जाना है, ठीक है। सो ये दो जो है वो, अ, आर्ग्यूमेंट्स दोनों साइड के आते हैं कि germany जो है वो मैक्सिमम लोगों को इसलिए मारना चाहता था ताकि लेबेन्सरॉम यानी कि जर्मन लोगों को रहने के लिए बहुत ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस हो, और दूसरी साइड ये तर्क भी आता है कि इसके लिए कोई सब्सटेंशिएटिव हमारे पास प्रूफ अवेलेबल नहीं है, क्योंकि जर्मन्स की आदत थी क्या करने की, जर्मन्स की आदत थी डिटेल्ड प्लान्स बनाने की। आइए आगे देखते हैं।
सो अभी तक तो हमने पढ़ा कि किस तरह हिटलर शक्ति में आया और हिटलर के गोल्स क्या-क्या थे, है ना, एम्स समझने की कोशिश करी हमने हिटलर के। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं अ नंबर ऑफ सक्सेसेस कि किस तरह हिटलर अब सक्सेस प्राप्त करता गया अपने इन एम्स को पूरा करने में। पहला पॉइंट देखिएगा, Hitler was very successful in his diplomatic endeavours and by the end of 1938 had achieved all of his initial aims except the inclusion of Polish Germans into the Reich. देखिए, हिटलर बहुत सेफ खेलता हुआ चल रहा था, क्योंकि हिटलर को पता था कि germany को धीरे-धीरे ग्रेजुअली हमें मजबूत करना है। इसीलिए हिटलर जो है वो फ्रांस के साथ अच्छे रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहा था। मैंने आपको जो फ्रैंको जर्मन रिलेशंस बताए हैं उसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह बीच में रिलेशंस, नॉट जस्ट हिटलर लेकिन germany, germany की बात करते हैं ना, अ, हम हमेशा जब भी सोचते हैं कि जब भी हम हिटलर का नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में तुरंत इमेज बनती है कि Hitler is equal to Germany. नहीं, germany जो है वो एक राष्ट्र है, उस राष्ट्र का एक लीडर रहा Hitler, right. So Germany as a nation as a whole की पूरी स्ट्रेटजीज क्या थी हमें वो भी स्टडी करनी है। सो, मैंने आपको फ्रैंको जर्मन रिलेशंस जो टॉपिक बताया था उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया था कि किस तरह फ्रांस के साथ रिलेशन खराब थे, फिर सुधरते गए और फिर हिटलर के आने के बाद बिगड़ते गए, राइट। लेकिन हिटलर ने इनिशियली कोशिश यही करी कि फ्रांस, ब्रिटेन, रशिया इन सब के साथ रिलेशंस बेहतर बने रहें ताकि germany पहले अपनी सिचुएशन को स्ट्रेंथन करे, राइट। सो तो रिलेशंस बेहतर रखने का मतलब क्या था कि डिप्लोमेटिक यानी डिप्लोमेसी, बातचीत कर कर जो है वो अपनी बातें मनवाना, मनवाने की कोशिश जो है वो हिटलर ने करी। इसीलिए हिटलर, इसीलिए germany ने लीग ऑफ नेशंस ज्वाइन भी किया था, इसीलिए हिटलर ने डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस में एंटर भी किया germany को, लेकिन फिर बाद में लीग ऑफ नेशंस से हट गया। लेकिन कोशिश इनिशियली हिटलर की यही रही कि डिप्लोमेसी का सहारा लेकर germany की ज्यादा से ज्यादा जो है वो germany को इकोनॉमिकल पॉलिटिकल जो है वो प्रॉफिट्स या गेन्स दिलवाए जाएं। हिटलर की शुरुआती जो है वो अटेम्प्ट यही था। अभी एग्जाम्पल्स उठाएंगे, पहले कॉन्सेप्ट समझा दूं मैं, ठीक है। ब्रिटेन के साथ जब लीग ऑफ नेशंस germany ने छोड़ा ना, इसका मतलब यह नहीं है कि germany होस्टाइल हो गया लीग ऑफ नेशंस के प्रति, नहीं। germany ने इस शर्त पर लीग ऑफ नेशंस छोड़ी कि अगर आप सभी लोग डिसआर्मामेंट के लिए तैयार हैं तो germany भी डिसआर्मामेंट के लिए तैयार है। हिटलर बार-बार यही बोलता रहा कि मुझे, हमें युद्ध नहीं चाहिए, germany को युद्ध नहीं चाहिए, हम इनफैक्ट अपने आप को डिसआर्म करने के लिए तैयार हैं अगर आप लोग भी डिसआर्म करने को तैयार हैं। तो ये जो पॉजिटिव एंड हिटलर ने रखा, इस पॉजिटिव एंड के चलते एंग्लो जर्मन रिलेशन सुदृढ़ हुए।
राइट। आइए देखते हैं इन्हीं सभी पॉइंट्स को। So Hitler was very successful in his diplomatic endeavors and by the end of 1938 had achieved all of his initial aims except the inclusion of Polish Germans into the Reich. Initial aims क्या-क्या थे? germany को मिलिट्री शक्ति दिलाना, उसके अलावा जो ये ट्रिपल एंटॉन्ट है इसमें फूट डालना, यानी ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में फूट डालना germany के लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर germany बड़ी शक्ति उभरता है तो germany को कंट्रोल करने के लिए ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया germany को एनसर्कल करेंगे। सो ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में फूट डालना germany के लिए बहुत ज़रूरी है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एम है। प्लस रशिया को कंटेन करने का काम germany का है और पोलैंड को कंटेन करने का काम germany का है। तो पोलैंड को इंक्लूजन ऑफ पोलिश जर्मन, उसके अलावा मैंने आपको बताया था ना germany का एम क्या था कि जितने भी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग हैं और जो भी देश हैं उन सबको germany में जोड़ा जाए, यानी कि पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, ऑस्ट्रिया को germany में जोड़ना था, जिसमें से ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया पर लगभग जो है वो germany का कंट्रोल आ गया 1938 तक, लेकिन पोलैंड को नहीं जोड़ सका। ठीक है, आइए अब देखते हैं कि किस तरह हिटलर ने डिप्लोमेटिक जीते पाई। ठीक है, पॉइंट देखिएगा next, Hitler was shrewd enough to realise that keeping in view the relative weakness of Germany, he has to move cautiously at first, exactly what he did. Hitler भली भांति समझता था कि germany सेंट्रल यूरोप का हिस्सा है, germany के पास कोस्ट लाइन नहीं है। इनफैक्ट germany के पास कोस्ट लाइन है लेकिन वो बहुत कंट्रोल्ड है, नॉर्थ सी में है। ठीक है, नॉर्थ सी में अगर कोस्ट लाइन है तो Belgium, Netherlands, Britain, Norway, Sweden, ये सब मिलकर जर्मन सरफेस पे जो शिप्स हैं उनको कंट्रोल कर सकती हैं। दैट मीन्स germany को अपनी पॉलिटिकल सिचुएशन को मजबूत करना पड़ेगा, एटलीस्ट इटली को अपने साथ जोड़ना पड़ेगा ताकि मेडिटरेनियन में भी जर्मन शिप्स को कोस्ट लाइन मिल जाए। ठीक है, सो यानी कि germany ये जानता था कि उसकी सिचुएशन कमजोर है। ये एक एग्जाम्पल है कि germany के पास स्ट्रॉन्ग कोस्ट लाइन अवेलेबल नहीं थी, क्योंकि अटलांटिक में कोस्ट लाइन फ्रांस के पास तो Atlantic as well as Mediterranean में भी कोस्ट लाइन है। ठीक है, ब्रिटेन तो पूरा का पूरा आइलैंड ही है और यूएस तो एक समंदर पार है। रशिया के पास भी काफी बड़ी कोस्ट लाइन है, पैसिफिक में भी और आर्कटिक में भी। उसके अलावा वैसे रशिया की जो कोस्ट लाइन है अगर वो बाल्टिक सी से गुजरती है तो germany वहां पर बैठा है उसको कंट्रोल करने के लिए, लेकिन रशिया का साथ देने के लिए अन्य अलाइज शक्तियां हैं। सो germany ये बात भली भांति जानता है कि वो बीच में है, उसके पास इंडस्ट्रियल रिसोर्सेज कम है, उसकी कोल माइ-, कोल माइन उनसे छीन ली गई, उधार जो चुकाने को है यूएस का अभी भी, और उसके अलावा जो इतने समय से रेपरेशंस germany दिए जा रहा है लगातार, उससे germany की आम जनता और germany के इंडस्ट्रियलिस्ट बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, मतलब रिलेटिवली, रिलेटिवली कमज़ोर हैं। इसलिए germany अपनी इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और ये सब स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक वनरेबिलिटीज़ को हिटलर जानता है, इसलिए सेफ खेलता हुआ चलना चाहता है और वही सेफ खेलते हुए चला भी हिटलर। देखिए कैसे, using the pretext of French rigidity on disarmament he withdrew Germany from the World Disarmament Conference and from the League of Nations. तो मैंने ये आपको बताया ही, जब वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस में germany ने यह बात उठाई कि केवल ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में जब वुड्रो विल्सन ने कहा था कि ऑल राउंड डिसआर्मामेंट करेंगे, वुड्रो विल्सन के 14 पॉइंट्स के ऊपर ही जब germany ने सरेंडर किया था, तो क्यों ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में ऑल राउंड डिसआर्मामेंट नहीं हुआ? पहला पॉइंट। दूसरा, अब आप जो है वो वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो इसमें ब्रिटेन और फ्रांस जो है वो अपने हथियारों को, अपनी सैन्य शक्ति को कम क्यों नहीं कर रही है? केवल ब्रिटेन, केवल germany की ही सैन्य शक्ति कम क्यों है? और उधर रशिया को तो पूछा ही नहीं जा रहा है, जापान को तो पूछा ही नहीं जा रहा है, ठीक है, कि आपकी सेना में कितने लोग हैं कितने नहीं है, राइट। और फ्रांस जो है वो अड़ गया कि नहीं हम तो घटाएंगे ही नहीं अपने सैनिक, तो germany, तो हिटलर ने क्या किया, डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस छोड़ दी, लीग ऑफ नेशंस भी छोड़ दिया, लेकिन एक पॉजिटिव पॉइंट ओपन रखा कि germany जो है वो बातचीत के लिए हमारे दरवाजे खुले हैं, अगर आप लोग डिसआर्मामेंट करना चाहते हैं, यानी एक डिप्लोमेटिक वे जो है वो germany ने, हिटलर ने अपने एंड से ओपन रखा कि अगर एलाई शक्तियां या लीग ऑफ नेशंस डिसआर्मामेंट करने को तैयार हैं तो Germany is more than happy to disarm itself again, ठीक है। क्यों? क्योंकि हिटलर ने कंस्क्रिप्शन जो है वो घोषित कर दिया था कि सभी को मिलिट्री में सर्विस करनी पड़ेगी और सेना को 1 लाख से बढ़ाकर 6 लाख कर दिया था, ठीक है। और रपलो की ट्रीटी तो सभी जानते ही थे, जो कि दिखने में तो लग रहा था कि किसी भी तरह की मिलिट्री गतिविधि नहीं हो रही है, लेकिन सभी लोग तो एलाइज जो है वो उनको इस बात का सस्पिशन था कि रशिया में जर्मन फैक्ट्रीज एस्टेब्लिश हो गई हैं, जर्मन इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश हो गई हैं, जो कि एयरक्राफ्ट्स और आर्म्स एमुनिशंस बना रही हैं। तो फ्रांस और ब्रिटेन अपने आप को डिसार्म करने को तैयार नहीं थे, क्योंकि सबको पता था कि germany के पास रिजर्व रशिया में अवेलेबल है हथियारों का। अगर germany अपने आप को डिसार्म भी करता है तो रशिया वाला तो रिजर्व उसका है ही, लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस अगर अपने आप को यूरोप में डिसार्म कर लेते हैं तो germany उन पर कभी भी हावी हो सकता है। तो ये खतरा खासकर फ्रांस को था, क्योंकि France is part of mainland Europe. I guess आपको ये मेनलैंड यूरोप में ब्रिटेन का ना होना, ब्रिटेन की क्या, ये मेनलैंड यूरोप में ब्रिटेन नहीं है, इससे ब्रिटेन को क्या स्ट्रेटेजिक एज मिलती है ये आप समझते होंगे, और कोस्ट लाइंस की क्या स्ट्रेटेजिक एज है ये भी आप समझते होंगे, राइट। आई होप मैंने अभी तक आपको इतना तो समझा दिया है कि इन छोटी-छोटी चीज़ों को आप समझ सकें और कनेक्ट कर सकें, not just with world history but world polity, economy also, social order also. Social order भी आप समझें, सोसाइटी किस तरह काम कर रही है, वर्ल्ड इकोनॉमी किस तरह काम कर रही है, किस तरह इन कोस्ट लाइंस की इंपॉर्टेंस है, राइट। मैंने आपको बोला ना कि जो कंटेम्प्रेरी सब्जेक्ट्स हैं, जो प्रेजेंट डे के सब्जेक्ट हैं, उनकी जड़ें मैं इतिहास से निकाल कर दूंगा आपको।
ठीक है, देखिएगा, Using the pretext of French rigidity on disarmament, he withdrew Germany from the World Disarmament Conference and from the League of Nations. But all along he maintained that Germany was prepared to disarm if other states would do the same. Germany, Hitler ने क्या स्टांस रखा कि germany अपने आप को डिसआर्म करने को तैयार है अगर बाकी सब हथियार गिरा दें तो। लेकिन सबको पता था कि ट्रिपली, अ, ट्रीटी ऑफ रपलो और फिर ट्रीटी ऑफ बर्लिन के तहत रशिया में हथियार बन रहे हैं germany के, तो अगर हम अपने आप को डिसआर्म करते हैं तो वहां पर हथियार germany जो है वो कभी भी हावी हो सकता है। इसलिए फ्रांस ने अपने आप को डिसआर्म करने से मना कर दिया, क्योंकि फ्रांस की कॉलोनीज है जाकर अफ्रीका में, इतने में अफ्रीका, इतने में अफ्रीका से या ब्रिटेन से फ्रांस हथियार मंगवाएगा, इतने में तो पेरिस को धर लेगा germany. ठीक है, इसलिए फ्रांस ने डिसआर्म करने से मना कर दिया अपने आप को। In January 1934, Hitler signed a 10-year non-aggression pact with the Poland. अब देखिए 1921 में पोलैंड के साथ फ्रांस ने ट्रीटी करी थी, रिलेशनशिप एस्टेब्लिश किया था ताकि, ताकि germany को घेरा जा सके और रशिया का अग्रेशन रोका जा सके। रशिया जो कम्युनिस्ट, कम्युनिज्म फैला रहा है वो पोलैंड, germany और अन्य यानी वेस्टर्न कंट्रीज तक वो ना पहुंच सके क्या कम्युनिज्म। तो पोलैंड के साथ अच्छा रिलेशन बनाना, बनाया फ्रांस ने। That means Poland को बफर की तरह यूज फ्रांस भी कर रहा है, पोलैंड को बफर की तरह use Germany as well as Russia भी कर रहे हैं। ठीक है, सभी के लिए शिकार है पोलैंड। लेकिन जर्मन, germany ने अपनी हॉस्टिलिटी बनाकर रखी रशिया के साथ अच्छा रिलेशन बनाने के चक्कर में। germany पोलैंड की तरफ हॉस्टाइल रहा क्योंकि रशिया के साथ अच्छा रिलेशन बनाकर रखना है। ठीक है, लेकिन 1934, जैसे कि मैंने आपको डेट बताई यहां पर, जनवरी 1934 में, लास्ट पॉइंट देखिएगा, Hitler signed a 10 year non aggression pact with Poland. Hitler ने पोलैंड के साथ नॉन अग्रेशन पैक्ट साइन किया, यानी germany अब पोलैंड पर अटैक नहीं करेगा। सो दैट मींस अब रशिया के लिए ये डायरेक्ट स्लैप था, क्योंकि रशिया germany के साथ अच्छा रिलेशन इसीलिए बनाकर रखा हुआ था ताकि पोलैंड को बफर की तरह यूज करे, राइट। और भी बहुत सारे मैटर्स हैं, मैंने आपको पिछले टॉपिक में समझा दिए कि किस तरह मैंने आपको जो यूएसएसआर वर्सेस यूरोप वाला जो टॉपिक कराया उसमें मैंने आपको सोवियत और जर्मन रिलेशंस में बताया कि किस तरह पोलैंड को दोनों ही राष्ट्र बफर की तरह यूज कर रहे हैं। लेकिन germany ने पोलैंड के साथ नॉन अग्रेशन पैक्ट रशिया को कंफ्यूज करने के लिए नहीं किया। germany ने पोलैंड के साथ नॉन अग्रेशन पैक्ट साइन किया ताकि फ्रांस की वो 1921 की जो ट्रीटी पोलैंड के साथ हुई है वो धरी की धरी रह जाए। जो फ्रांस ने लिटिल एंटॉन्ट जो प्रिपेयर किया है ना पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया और हंगरी के साथ ट्रीटी करके, वो धरा का धरा रह जाए। क्योंकि पोलैंड के साथ अगर germany के अच्छे रिलेशन हो जाते हैं और Poland was in desperate need of help of Germany क्योंकि रशिया वाज हरासिंग पोलैंड, ठीक है, और अगर पोलैंड को प्रोटेक्शन germany देता है तो रशिया पोलैंड को हरास नहीं कर सकता, क्योंकि फ्रांस प्रोटेक्शन देने की स्थिति में नहीं है, फ्रांस तो germany के पार है।
right. So Germany immediately Poland की हेल्प कर सकता है। इसलिए जब पोलैंड के साथ germany ने हाथ मिलाया तो फ्रांस ने जो टैक्ट बना रखा था कि germany को पूरा एनसर्कल कर रखा है हमने लिटिल एंटॉन्ट से, वो टैक्ट हो गया फेल, ठीक है। और ये जो नॉन एग्रेशन पैक्ट पोलैंड के साथ साइन किया है, तुरंत जो है वो एनिमोसिटी झलक आई germany वर्सेस रशिया। और germany और रशिया में दुश्मनी तो तब से ही थी जब ब्रिटेन में, देखिए germany और रशिया में, मैंने आपको germany और रशिया के रिलेशंस बताए ना कि after first world war till the rise of Hitler and till 1934 in fact non aggression pact sign करने तक germany और रशिया के रिलेशन अच्छे रहे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था क्या चाहिए रशिया को। रशिया को एक, एक ऐसा स्टेबल कैपिटलिस्ट राष्ट्र चाहिए जिससे रशिया में इन्वेस्टमेंट आती रहे, टेक्नोलॉजी आती रहे। और germany ने treaty of Rapallo then treaty of Berlin के तहत कई इंडस्ट्रीज जर्मन्स ने एस्टेब्लिश करी थी कहां पर? रशिया में। जिससे हो क्या रहा था कि germany अपनी, अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को तो बढ़ा ही रहा था, लेकिन एज वेल एज रशिया को फायदा क्या हो रहा था कि रशियन ट्रूप्स को ट्रेन करने का काम कर रहा था germany, राइट। तो ये सब मैंने आपको पिछले टॉपिक्स में समझा दिया। आई होप ये आपको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स समझ आ रही हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, now this was a very tactical move as it convinced the British that Hitler was prepared to solve the issue by peaceful means. अब पोलैंड के साथ 1921 से ही हॉस्टिलिटी बरती हुई है germany ने, लेकिन हिटलर जैसे एक फासिस्ट लीडर आने के बाद भी पोलैंड के साथ नॉन एग्रेशन पैक्ट साइन किया किसने? हिटलर ने, यानी germany ने। तो ब्रिटेन के लिए यह कॉन्फिडेंस था कि अब हिटलर पर, हिटलर के साथ अच्छा रिलेशन बनाया जा सकता है, क्योंकि हिटलर ने, when Hitler withdrew Germany from the disarmament conference and after that League of Nations, Hitler ने यह बात क्लियर रखी कि मैं डिप्लोमेटिक बातचीत के लिए germany के रास्ते खुले रखता हूं, क्योंकि मैं युद्ध नहीं चाहता। अगर आप लोग डिसआर्म करने को तैयार हैं तो मैं भी डिसआर्म करने को तैयार हूं। इनफैक्ट मैंने पोलैंड से भी अच्छा रिलेशन बना लिया। germany को हमें, हिटलर ने उस समय ये रखा हुआ था कि हम लोगों में नेशनलिज्म की भावना तो भर रहे हैं, लेकिन germany को हमें एक मजबूत राष्ट्र बनाना है, राइट, लेकिन दूसरों को हरा कर नहीं, सबको जोड़ कर चलना है। ये बात हिटलर ने क्लियर रखी। ये बात ब्रिटेन को समझ आई और ब्रिटेन को, अब देखो इतिहासकारों ने इस तरह डॉक्यूमेंट किया कि ब्रिटेन ट्रिक हो गया, लेकिन ब्रिटेन ट्रिक होने वालों में से नहीं है, पुराना राष्ट्र है, पुराना खिलाड़ी है, इनफैक्ट शुरुआत ही उसने करी है सब खेल की, ठीक है। तो ब्रिटेन ने फॉर दिस मैटर अभी germany के साथ हाथ मिलाया। आइए देखते हैं कैसे, ठीक है। Now this was a very tactical move as it convinced the British that Hitler was prepared to solve the issue by peaceful means. It also made France's Little Entente alliance, of which Poland was crucial member, irrelevant. France की लिटिल एंटॉन्ट अलायंस मैंने आपको बताया था ना, germany को एनसर्कल करने के लिए और रशिया और ईस्टर्न रशिया और ईस्टर्न यूरोप में बफर क्रिएट करने के लिए, एज वेल एज germany को एनसर्कल करने के लिए पहले पोलैंड, फिर चेकोस्लोवाकिया और फिर हंगरी के साथ रिलेशन एस्टेब्लिश किए थे किसने? फ्रांस ने, जिसको लिटिल एंटॉन्ट कहा गया था। So Poland was crucial member. Poland के साथ जैसे ही germany non aggression pact sign किया, लिटिल एंटॉन्ट भंग। नेक्स्ट देखिएगा, further it ensured Poland's neutrality if and when Germany decided to move against Austria and Czechoslovakia. अब पोलैंड को कंट्रोल कर लिया किसने? germany ने, है ना। germany ने जो नॉन अग्रेशन पैक्ट किया है, बेसिकली हुआ ये है कि पोलैंड की इकोनॉमी वीक थी, पोलैंड की इकोनॉमी रिकवरी नहीं होने दी, तो germany ने खुला जो है वो सपोर्ट किया पोलैंड को कि इंडस्ट्रीज हम एस्टेब्लिश करवाते हैं तुम्हारे यहाँ, बदले में जब हम चेकोस्लोवाकिया और ऑस्ट्रिया को ऑक्यूपाई करेंगे आप कुछ नहीं कहेंगे। पोलैंड मान गया कि पोलैंड को जरूरत थी अभी। Now the Saar region reunited with Germany January 1935 after a referendum resulting in a 90% vote in favor. अब देखिए, अब ये आपको सार रीजन वाला फंडा याद होगा, मैंने आपको बताया था ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में जो सार रीजन है उसका, उसको, अ, फ्रांस के प्रोटेक्टोरेट में रखा गया था 15 साल के लिए, लेकिन उसके बाद रेफरेंडम कराया जाना था, वहां पर जनता से पूछा जाना था कि आपको फ्रांस में जुड़ना है या germany में। 90% लोगों ने कहा कि हमें किसमें जुड़ना है, germany में जुड़ना है, और सार जो है वो जुड़ गया किसमें, germany में। तो यहां पर देखिए पॉलिटिकल और मिलिट्री, अ, मिलिट्री अथॉरिटी इंक्रीज करनी है। एम्स क्या क्या थे, क्या क्या एम्स थे हिटलर के? Political as well as military strength बढ़ानी है germany की, जितनी भी जर्मन पॉपुलेशन है उसको germany का हिस्सा बनाना है, दूसरा पॉइंट। और तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि जो ट्रिपल एंटॉन्ट है उसको भंग करना है, यानी रिलेशन ब्रिटेन या फ्रांस में से किसी एक से अच्छा रिलेशन बनाना है। सो देखिए सार वाला रीजन ऐड हो गया germany में, पोलैंड के साथ नॉन अग्रेशन ट्रीटी, ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया को भी धरेगा भी देखना, और ब्रिटेन के साथ अच्छा रिलेशन बना रहा है तो ट्रिपल एंटॉन्ट को भी भंग कर रहा है वो। नेक्स्ट देखिएगा, Hitler's first successful breach of Versailles came in March 1935। Versailles treaty की ट्रीटी को तोड़ने का सबसे पहला सक्सेसफुल ब्रीच जो है वो कब आया? मार्च 1935 में, when he uses the excuse that both Britain and France increasing their military power and hence Germany needed more force for self-defense. Hitler introduced military conscription and announced the German military strength would be increased to about 600,000 men. मार्च 1935 में अब देखिए ब्रिटेन के साथ रिलेशन अच्छा बना लिया, पोलैंड के साथ रिलेशन अच्छा बना लिया, सार वाला रीजन जोड़ लिया, ठीक है। अब ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज को एक एक करके बस्ट करने का टाइम है।
1935 में ब्रिटेन ने यह घोषणा करी कि मैंने तो दरवाजे खुले रखे थे डिसआर्मामेंट के लिए, डिप्लोमेटिक मीन्स मैंने ओपन रखे थे, अगर आप लोग अपने आप को डिसआर्म करने को तैयार नहीं है तो germany भी डिसआर्म नहीं करेगा। हम क्यों एक लाख सोल्जर रखें, हम मिलिट्री कंस्क्रिप्शन को, अ, मिलिट्री कंस्क्रिप्शन को लीगल घोषित करते हैं, यानी कि सभी व्यक्तियों को या खास तौर पर जो यंग लोग हैं उनको सेना में भर्ती होना ही पड़ेगा, और जो सैन्य स्ट्रेंथ है वो एक लाख से बढ़ाकर सिक्स हंड्रेड थाउजेंड यानी छह लाख कर दी जाए, ठीक है, कर दी गई इनफैक्ट। और, और जो लीग ऑफ नेशंस है, जो वर्सलीज की ट्रीटी जिन्होंने कंट्रोल में रखी हुई थी अपने ब्रिटेन और फ्रांस, वो कुछ नहीं कर सके, हिटलर ने कर दिया ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the league could not do anything and the Stresa front, Britain, France and Italy collapse soon enough. Stresa front को तोड़ना एक एम था किसका, मैंने आपको बताया ही कि लीग ऑफ नेशंस को और या जो एलाइज है उनको तोड़ना है, तो स्ट्रेसा फ्रंट कहा जाता है। स्ट्रेसा एक सिटी है इटली में जहां पर ये इटली, फ्रांस और ब्रिटेन आपस में जुड़े थे, राइट। तो स्ट्रेसा फ्रंट कहा जाता है इसीलिए। तो स्ट्रेसा फ्रंट को तोड़ना है यानी कि इटली को अपनी साइड जोड़ना है, क्योंकि इटली भी फासिस्ट है और मैंने आपको बताया ही अभी थोड़ी देर पहले कि किस तरह मुसोलिनी जो है वो आफ्टर 1934 इटली की तरफ बढ़ा, इटली के साथ जुड़ा। अदरवाइज मुसोलिनी जो है वो एंटी जार, अ, एंटी नाजी था, ठीक है, लेकिन मुसोलिनी ने तुरंत जो है वो अपनी पॉलिसीज बदल दी। उसके अलावा ब्रिटेन और फ्रांस में फूट डलवाओ या तो दोनों में से किसी एक शक्ति से, शक्ति से रिलेशन अच्छा कर लो जिससे स्ट्रेसा फ्रंट जो है वो कोलैप्स हो जाए। Hitler's next move was to break Stresa front. अब देखिए स्ट्रेसा फ्रंट को कैसे तोड़ा। He offered the offered and signed the Anglo-German Naval Agreement 1935, as per which Germany agreed to limit his navy to 35% of the strength of British Navy. Anglo-German Naval Agreement 1935, इसमें ब्रिटेन ने, अ, सॉरी, germany ने ब्रिटेन को कहा कि आपकी जितनी भी टोटल नेवल स्ट्रेंथ है ना, जो कि बहुत ज़्यादा है, उसकी केवल 35% germany अपना रखेगा, आधे से भी कम, ताकि हम आपके लिए थ्रेट ना बने लेकिन अपनी प्रोटेक्शन कर सकें, है ना। कारण यह है कि आपके लिए थ्रेट भी ना बने लेकिन यूरोप में अपनी प्रोटेक्शन हम कर सकें, इसलिए आपकी कुल नेवी का 35% हम रखते हैं। अब इस बात को ब्रिटेन मान गया क्योंकि आज नहीं तो कल germany ने अपनी नेवी को एक्सपेंड करना ही था, तो क्यों ना ब्रिटेन एक ट्रीटी के तहत उस एक्सपेंशन को कंट्रोल रखे। लेकिन अगर germany को पहले केवल 6 शिप्स, ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में क्या कहा गया था कि germany केवल 6 शिप्स रख सकता है, लेकिन अगर germany और शिप्स बनाएगा और ब्रिटेन उसका साथ देगा तो ट्रीटी ऑफ वर्सलीज का ये क्लॉज भी क्या हो गया, बस्ट हो गया ना, ये क्लॉज भी टूट गया। तो ब्रिटेन को ये बात पता था, क्या पता थी कि अगर मैं, अगर हम germany को सपोर्ट करते हैं कि वो अपनी नेवल फोर्सेस को एक्सपेंड करे लेकिन ब्रिटेन की नेवल फोर्सेस के केवल 35% रखे, इससे ट्रीटी ऑफ वर्सलीज टूट जाती है।
लेकिन ब्रिटेन ने वो होने दिया क्योंकि ब्रिटेन चाहता था कि germany की नेवी कंट्रोल में रहे, ट्रीटी ऑफ वर्सलीज टूटती है तो टूटे। Hitler basically treaty of Versailles तो तोड़ना ही चाहता था, लेकिन स्ट्रेसा फ्रंट को भी भंग करना था, क्योंकि अगर ब्रिटेन germany के साथ जुड़ जाता है, राइट, ब्रिटेन अगर germany के साथ जुड़ जाता है तो फ्रांस को, फ्रांस के लिए एक बहुत बड़ा सस्पिशन है, क्योंकि ब्रिटेन तो फिर भी मेनलैंड यूरोप से बाहर है, राइट, ब्रिटेन मेनलैंड यूरोप से बाहर है, मेनलैंड यूरोप में अगर germany स्ट्रांग होता है तो इमीडिएट खतरा किसको है? फ्रांस को। अब देखिए यहां पर ना मैंने बहुत बार ये बात बोली है कि ब्रिटेन मेनलैंड यूरोप से बाहर है इसलिए पॉलिटिकली स्टेबल है। मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर वॉरफेयर यूरोप में छिड़ता है तो ब्रिटेन तक नहीं पहुंचेगा, और वॉरफेयर एक, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे आइलैंड तक कैसे पहुंच सकता है? वाया शिप्स, है ना, क्योंकि ट्रूप्स तो नहीं जा पाएंगे तैर कर वर्ल्ड वॉर वन तक। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू में ऐसा क्या हुआ कि ब्रिटेन के लिए ये जो, ये मतलब ब्रिटेन ने बहुत महंगा पड़ गया ये सोचना कि germany की नेवल फोर्सेस को वो कंट्रोल रख सकता है, वो है एयरफोर्स की डेवलपमेंट। ब्रिटेन इस बात को बहुत बाद में समझ सका कि germany ने अपनी एयरफोर्स इतनी स्ट्रांग कर ली है कि हमारे पास जो ये स्ट्रेटेजिक एज है कि हम एक आइलैंड में रहते हैं, ये स्ट्रेटेजिक एज बिल्कुल किसी मायने की नहीं रह जाती जब एयरप्लेन्स हमारे शहरों के ऊपर से गुजर जाएंगे तो, है ना। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ब्रिटेन में क्यों है? क्योंकि जो डिस्प्यूट है वो समंदर पार करके वहां नहीं पहुंच सकता, लेकिन एयरप्लेन्स तो ले जा सकते हैं ना वो डिस्प्यूट। वर्ल्ड वॉर वन में एयरप्लेन्स इतने मजबूत और इतने स्ट्रांग नहीं थे कि उनको वॉरफेयर में यूज किया जा सके, वो केवल एरियल रिकनेसांस कर सकते थे, वो वॉरफेयर में एज अ वॉर वेपन की तरह यूज नहीं किए जा सकते थे। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू में एयरक्राफ्ट्स का यूज वेपन की तरह किया गया, ये एक बहुत बड़ा प्रोग्रेशन था। और germany ने इसमें पाइनियर तो नहीं कह सकते, लेकिन डेवलपमेंट, अर्ली डेवलपमेंट किया। ब्रिटेन ने भी किया, यूएस ने भी किया, लेकिन अर्ली डेवलपमेंट germany ने किया, जो एंटिसिपेट ब्रिटेन सही से नहीं कर सका। मैं जब वर्ल्ड वॉर के जो एक्चुअल यानी वॉर के जो इवेंट्स आपको कराऊंगा वहां पर बताऊंगा इसकी इंपॉर्टेंस, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, Hitler tricked the British into thinking that since he would anyway break the Versailles Treaty by building a fleet, it would be in British interest to have it limited. British जानते थे और हिटलर ने ट्रिक किया इनफैक्ट ब्रिटिश को। ब्रिटिश को यह लगा कि हिटलर वैसे भी ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज को तोड़ने की डायरेक्शन में ही काम कर रहा है, अगर हम उसको कंट्रोल कर सके तो क्यों ना करें। लेकिन हिटलर रुका थोड़ी, 35% तक रुका नहीं। हिटलर ने अपनी नेवल फ्लीट को और ग्रो किया, इनफैक्ट एयरफोर्स को और डेवलप किया, जो कि आरएएफ समय से उत-, उस लेवल का एयरफोर्स डेवलप नहीं कर सका जितना ब्रि-, germany ने कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, this made Italy and France distrustful of Britain and caused collapse of Stresa front.
ठीक है, ये जो ब्रिटेन ने germany से एंग्लो जर्मन रिलेशन एस्टेब्लिश हुए, इससे स्ट्रेसा फ्रंट टूट गया, क्योंकि फ्रांस और इटली दोनों मेनलैंड यूरोप में, और मेनलैंड यूरोप में सबसे ज्यादा खतरा germany से किसको है? फ्रांस को ही है। और इटली अभी तक डरा हुआ है, क्यों? क्योंकि अगर जैसे ही ऑस्ट्रिया कवर एल्प्स को पार करते ही इटली को भी धरेगा, धर सकता है germany, क्योंकि germany के पास नॉर्थ सी में कोस्ट लाइन जो है वो ढंग की नहीं है। लेकिन अगर इटली को germany कंट्रोल कर लेता है तो मेडिटेरेनियन में काफी स्ट्रांग कोस्ट लाइन germany के पास आ जाएगी, तो इटली के लिए खतरा है ये। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, Hitler now took a bold move and order, order German troops to occupy the demilitarised zone of Rhineland, March 1936। अब मैंने आपको बोला था राइनलैंड वाला रीजन जो है वो डीमिलिटराइज्ड है, ठीक है, और जो सार और रूअर वाला रीजन है उसको फ्रांस ने ऑक्यूपाई कर रखा था। लेकिन राइनलैंड वाले रीजन में भी फ्रेंच ट्रूप्स थे, लेकिन उनकी संख्या उतनी ज्यादा नहीं थी, ऑलमोस्ट डीमिलिटराइज था। ये ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज से ही कहा गया ताकि बफर बन सके, राइट। राइनलैंड को फ्रांस और germany के बीच में इमीडिएट बफर की तरह यूज किया गया। तो germany ने राइनलैंड वाला रीजन है तो germany का ही हिस्सा, और जर्मन पॉपुलेशन रहती है वहां पे, ठीक है, जो राइन रिवर के, आ, मतलब अगर राइन रिवर के फ्लो को देखें तो राइन रिवर के जो वेस्टर्न सॉरी लेफ्ट बैंक पर जो है एरिया, राइट। सो germany ने तुरंत उस सारे एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया। फ्रांस भी कुछ नहीं कर सका, ब्रिटेन भी कुछ नहीं कर सका। अब ब्रिटेन ने ऐसे में कुछ नहीं कहा, फ्रांस के लिए ये सस्पिशन है, मतलब फ्रांस के लिए सस्पिशन जो है वो गाढ़ा होता गया। Hitler now took a bold move and ordered German troops to occupy the demilitarized zone of Rhineland, March 1936. इन सारे इवेंट्स को बहुत ध्यान से फॉलो करते जाइए। नेक्स्ट देखिए, Now this was very risky as it was a breach of both Versailles and Locarno treaties. ये करना दोनों का ब्रीच है, वर्सलीज और लोकार्नो ट्रीटीज, क्योंकि दोनों ट्रीटीज में अभी तक germany ने एग्रेसिव एक्सपेंशन नहीं किया था, केवल डिप्लोमेटिक एक्सपेंशन कर रहा था। पोलैंड के साथ डिप्लोमेसी खेली germany, germany ने रशिया के साथ डिप्लोमेटिक फैसले लिए, ब्रिटेन के साथ डिप्लोमेटिक फैसले लिए, लेकिन पहली बार germany ने after the world war one पहली बार germany ने अपने ट्रूप्स को मोबिलाइज किया, जो कि डायरेक्ट वायलेशन था treaty of Versailles as well as treaty of Locarno का। ठीक है, again no major opposition occur to the move. Germany ने ऐसा किया, किसी ने कुछ नहीं कहा। Moreover, Hitler managed to calm the tensions by offering a peace treaty for 25 years. अब आप कहेंगे कि अगर ब्रिटेन ने तो चलो germany से हाथ मिलाया, लेकिन फ्रांस ने क्यों नहीं किया ऐसा? फ्रांस ने जो है वो तुरंत ऑब्जेक्ट क्यों नहीं किया जब राइनलैंड को मिलिट्री शक्ति का यूज करके germany ने कवर किया? तो हिटलर ने अगेन मैंने बोला ना 1938 तक हिटलर डिप्लोमेसी का यूज करता रहा, उसके बाद जो है वो मिलिट्री स्ट्रेंथ दिखाई उसने germany की। लेकिन जैसे ही उसने राइनलैंड कवर किया, हिटलर ने तुरंत कहा कि ये रीजन जो है वो वैसे भी हमारा ही था, हमें नुकसान हो रहा था इसलिए हमने ऑक्यूपाई कर लिया, लेकिन अब हम आपको 25 साल का ट्रूस ऑफर करते हैं, हम आपको गारंटी देते हैं कि युद्ध हमें चाहिए ही नहीं। किसे? germany को युद्ध चाहिए ही नहीं, हमने 25 साल का ट्रूस ऑफर करा। ये जो पीस या ट्रूस पीरियड जो ऑफर किया germany ने, इससे मामला शांत हो गया। ठीक है। Moreover Hitler manage to calm the tensions by offering a peace treaty for 25 years. Now by joining Rome Berlin axis, उसके बाद मैंने आपको बताया ना रोम बर्लिन एक्सिस जोड़ा, ये मैं आपको हिटलर के डिप्लोमेटिक सक्सेसेस बता रहा हूँ 1938 तक की। और ये इटली वाला जब मुसोलिनी वाला जब पार्ट कर रहा था तब मैंने आपको रोम बर्लिन एक्सिस कैसे बनाया वो भी समझाया है। तो एक बार रोम बर्लिन एक्सिस आपको इटली की तरफ से भी समझना है और एक बार रोम बर्लिन एक्सिस आपको germany की साइड से भी समझना है। सो रोम बर्लिन एक्सिस एस्टेब्लिश हुआ, साइनिंग एंटी कॉमिंटर्न पैक्ट 1937, ठीक है, जापान के साथ किया गया था, बाद में इटली ने ज्वाइन किया। Hitler created an alliance of like minded countries, ठीक है, हिटलर ने क्या किया, एक germany, इटली और जापान तीनों फासिस्ट राष्ट्र थे, ठीक है, या बाद में उन्हें कहा गया, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया ना कि जीतने वाली शक्ति ही इतिहास लिखती है, तो उन्होंने फासिस्ट राष्ट्र कहा बाद में इनको। अदरवाइज नेशनलिज्म का यूज तो भारत में भी किया गया है, नेशनलिज्म का यूज तो ब्रिटेन ने, फ्रांस ने, यूएस ने, सबने किया नेशनलिज्म का यूज, लेकिन नेशनलिज्म का यूज कम में ज्यादा अग्रेसिवली किया गया है इटली, germany और जापान द्वारा, इसीलिए उसको फासिज्म कहा गया। तो अगर आप नेशनलिस्टिक भावनाओं का यूज अन्य कई डिप्लोमेटिक मेथड्स, अन्य कई डिप्लोमेसी के मेथड्स का यूज करके अगर आप लोगों के अंदर नेशनलिज्म भर रहे हैं और वो कट्टरता बन रहा है, समझ रहे हैं, वो नेशनलिज्म कट्टरता बन रहा है और वो डिक्टेटरशिप बनता जा रहा है, तो उसको आप फासिस्ट रिजीम कहते हैं। ठीक है, सवाल भारत के लिए भी बन सकता है, क्योंकि भारत पर भी यह सवाल उठता है कि भारत में फासिस्ट रिजीम कब कब देखने को मिले, क्या पहली सरकार भारत की फासिस्ट रिजीम था या नहीं था, क्या प्रेजेंट की सरकार भारत की फासिस्ट रिजीम है या नहीं है, ये सवाल बनता है। ठीक है, इन सब पर आपको सोचना शुरू करना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, so by joining the Rome Berlin axis, यानी कि इटली और germany जुड़ गए आपस में, signing the anti Comintern pact, किसके साथ, जापान के साथ। सो जापान, इटली और germany तीनों जुड़ गए। Hitler created an alliance of like minded countries which ensured that Germany was not alone at the international stage. Central Europe में germany, इटली जुड़ गए, ऑस्ट्रिया को कभी ना कभी germany ने ऑक्यूपाई कर ही लेना है। पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया को germany कंट्रोल कर रहा है। ईस्ट में जापान आ गया तो रशिया को, रशिया को दो फ्रंट वॉर में एंगेज कर सकता है। देख रहे हैं आप, germany फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इसलिए हारा क्योंकि एलाइज ने germany को टू फ्रंट वॉर में एंगेज कर लिया।
अब germany के लिए जितना बड़ा खतरा एलाइज, एलाइज में से ये वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं, उतना ही बड़ा खतरा germany भी है, इस, अ, sorry not Germany but Russia भी है। इसीलिए अगर germany को सेकेंड बार, दूसरी बार जीतना है तो रशिया को टू फ्रंट वॉर में एंगेज करना पड़ेगा और सेंट्रल यूरोपियन शक्तियों को भी टू फ्रंट वॉर में एंगेज करना पड़ेगा, जिस तरह germany को किया गया। तो वर्ल्ड वॉर वन के जब इवेंट्स बताऊंगा तब आपको समझाऊंगा कि टू फ्रंट वॉर कहां कहां हुई। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, the greatest success of Hitler was achieving the Anschluss, that is union of Austria and Germany, March 1938. Achieving the Anschluss union of Austria and Germany 1938. ठीक है, With rising of pro-Nazi demonstrations and imminent fear of German invasions, the Austrian government announced a referendum about whether or not it should remain independent. मैंने आपको बताया ना, चांसलर डोफलस को एग्जीक्यूट, अ, असैसिनेट कर दिया गया। उसके बाद जो प्रो नाजिस्ट हैं उन्होंने तख्ता पलट करने की कोशिश करी, लेकिन इटालियन ट्रूप्स ने नहीं होने दिया। उसके बाद ऑस्ट्रियन जनता ने एक रेफरेंडम करवाने की कोशिश करी कि हम पूछ लेते हैं ऑस्ट्रियन जनता से कि वो इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं या germany के साथ जुड़ना चाहते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रियन जनता जर्मन स्पीकिंग लोग हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए हुआ क्या, जो एंशुलस है वो बेसिकली क्या है कि किस तरह germany ने ऑस्ट्रिया को कंट्रोल किया। अब यहां पर रेफरेंडम रखा गया, आगे देखते हैं पॉइंट कि रेफरेंडम का फैसला देखिए क्या हुआ। But Hitler decided to act before it was held in case the vote went aga-, vote went against the Union. German troops moved in and Austria became part of Third Reich. Hitler ने रेफरेंडम होने ही नहीं दिया, क्योंकि हिटलर को ऐसा लग रहा था कि ऐसा ना हो कि हंगरी जो कि साथी बन गया फ्रांस का, ऐसा ना हो कि बाहरी जो शक्तियां हैं वो मजबूर कर दें, या कहने का मतलब जो रिजल्ट है वो germany के खिलाफ ना आ जाए। उसमें internal as well as external factors बहुत सारे लगे हुए थे। इटली भी लगा हुआ था, बल्कान कंट्रीज से भी, फ्रांस से भी, हर जगह से प्रेशर तो था ही। germany भी अपने एंड से डाल रहा था, रशिया भी डाल रहा था, राइट। हर जगह से ऑस्ट्रिया पर प्रेशर था ही, ऑस्ट्रिया की जनता पर। तो germany को यह खतरा था, खासकर हिटलर को यह खतरा था कि कहीं यूनियन के खिलाफ रेफरेंडम ना आ जाए, यानी जनता ये ना चूज कर ले कि ऑस्ट्रिया को इंडिपेंडेंट रहना है। हिटलर ने अपने ट्रूप्स को मोबिलाइज कर लिया और फोर्सफुली ऑस्ट्रिया को germany का हिस्सा बना दिया गया, ठीक है, जिससे ऑस्ट्रिया जो है वो एक पार्ट बन गया थर्ड राइख का, ठीक है, डॉचलैंड का हिस्सा बन गया। Now this had multiple effects, all of which acted as a prelude to Second World War. ये जो ऑस्ट्रिया को ऑक्यूपाई किया है germany ने, यहां से जो सीरीज ऑफ इवेंट शुरू हुई वो धीरे-धीरे जो है वो वर्ल्ड वॉर वन तक बढ़ती गई, यानी कि इधर से डीएस्केलेशन का कोई भी चारा नहीं रहा। वैसे germany बहुत केयरफुली बिल्ड कर रहा था अपनी पोजीशन को, और अभी तक ऐसा लग रहा था कि समय आने पर डीएस्केलेशन किया जा सकता है, लेकिन ऑस्ट्रिया को जिस तरह germany ने कंट्रोल किया है उसके बाद डी एस्केलेशन नहीं हो सका। ठीक है, देखिएगा, it expose the weaknesses of Britain and France who would, who found themselves helpless. अब ऑस्ट्रिया को कंट्रोल किया, ठीक है, राइनलैंड को कंट्रोल किया, पोलैंड के साथ ट्रीटी करी, अपनी नेवी को स्ट्रांग कर रहा है, ठीक है, रशिया के साथ ओपनली, वैसे दिखने में तो ये कहा गया है कि कोई मिलिट्री एस्पेक्ट नहीं है उस ट्रीटी का, लेकिन मिलिट्री शक्ति को स्ट्रांग कर रहा है germany, और जो एलाइज हैं वो कुछ भी नहीं कर पा रहे। सो दैट मीन्स ब्रिटेन और फ्रांस की जो एलाई, मतलब इनकी जो, इनका जो अलायंस है वो कितना कमजोर है ये नजर आ गया, पहली चीज। It showed the impact of German Italy alliance in Europe. Germany और इटली अगर जुड़ जाएं तो किस तरह ज्यादा, ज्यादा शक्तिशाली हो जाते हैं वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियों से, ये बात भी पता चल गई। It increased the vulnerability of Czechoslovakia, which could be attacked from south as well as from west and north. अभी देखिए पोलैंड के साथ तो नॉन अग्रेशन पैक्ट है, तो वर्चुअली पोलैंड जो है वो germany के पॉलिटिकल अथॉरिटी के अंडर नहीं है, लेकिन इकोनॉमिकली तो कंट्रोल कर ही रहा है germany उसे। ऑस्ट्रिया germany कंट्रोल में आ गया, इटली के साथ हाथ मिला लिया। अब सेंट्रल यूरोप में कौन सी बड़ी शक्ति बची जो कि इंडस्ट्रियलाइज्ड भी है, वो है चेकोस्लोवाकिया। तो चेकोस्लोवाकिया के लिए खतरा जो है वो, यानी चेकोस्लोवाकिया वनरेबल है, आज नहीं तो कल ये बात क्लियर थी कि germany उसे धरेगा ही धरेगा। लास्ट देखिएगा, it prepared the way for Hitler's next goal to annex German speaking Sudetenland, which he realized at the Munich conference in September 1938। ये म्यूनिक कॉन्फ्रेंस में आगे आपको समझाऊंगा क्या है, लेकिन सितंबर 1938 में म्यूनिक germany में कॉन्फ्रेंस हिटलर ने रखी, उसमें उसने क्लियर कह दिया कि ये बात छुपी छुपाई नहीं है कि हम चेकोस्लोवाकिया को कंट्रोल करेंगे, क्योंकि चेकोस्लोवाकिया में जो सुडेटनलैंड वाला जो रीजन है, यानी कि जो आउटर पेरिफेरी है, पेरीफेरी है चेकोस्लोवाकिया की, जो जर्मन स्पीकिंग लोग हैं, वो हमें germany में जोड़ने हैं। सो अगर जर-, चेकोस्लोवाकिया की बाउंड्री अगर germany ने कंट्रोल कर ली तो चेकोस्लोवाकिया का इंटीरियर भी तो germany का ही हो गया ना, ठीक है। सो दैट मीन्स यहां से क्लियर हो गया कि germany अब चेकोस्लोवाकिया को भी जोड़ेगा साथ में, और germany काफी बड़ा राष्ट्र उभर कर आता है फिर यूरोप के मैप में, ठीक है। germany के साथ ऑस्ट्रिया भी जुड़ गया, पोलैंड भी जुड़ गया, चेकोस्लोवाकिया भी जुड़ गया, इटली भी साथ है, ठीक है। अब ज्यादा समय नहीं है कि germany बल्कान्स को अपने साथ जोड़ लेगा, टर्की को अपने साथ जोड़ लेगा, और फिर से वही, वही रास्ता फिर से खुल जाता है germany से लेकर इंडिया तक का, साउथ ईस्ट एशिया, लाल सागर, गल्फ ऑफ पर्शिया, ठीक है, और मेडिटरेनियन वाला सी, ये सारा ट्रेड। सो जो एलाइज हैं, जो पुराना ऑर्डर है, उनके लिए खतरा फिर से बन जाता है कि अगर germany इन सभी राष्ट्रों को अगर जोड़ लेता है तो ये एक नया ऑर्डर फिर से खड़ा हो जाएगा, एक नया इकोनॉमिक ऑर्डर आ जाएगा जो कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पुराने ऑर्डर को रिप्लेस कर सकता है, क्योंकि इसकी स्ट्रेटेजिक प्लेसमेंट बहुत बेहतरीन है, ठीक है। यूरोप से लेकर भारत तक अगर, और चीन भी अगर जुड़ जाए, यूरोप से लेकर भारत चीन अगर ये सारे जुड़ जाए ना, तो इसके अलावा और कोई शक्ति ओवर पावर नहीं कर पाएगी शक्ति को। तो ये खतरा था ब्रिटेन, फ्रांस, यूएस के लिए और रशिया के लिए भी एज वेल। और अगर germany रशिया को अपने साथ जोड़ लेता है तब तो फिर ये कुछ कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। सो ऑस्ट्रिया को जब germany ने धरा तो उसके बाद धीरे धीरे, क्योंकि ऑस्ट्रिया को एक राष्ट्र कंट्रोल कर लिया ना, राइनलैंड तो पहले भी germany का हिस्सा था ही, अब दूसरे राष्ट्र को एग्रेसिवली अपने कंट्रोल में ले लिया। That means अब एक्सपेंशन कर रहा है यूरोप में germany, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई, एलाइज के कान खड़े हो गए कि हो सकता है कि ये सिचुएशन अलार्मिंग है, युद्ध छिड़ सकता है, ठीक है। उसके बाद सितंबर में जो म्यूनिक कॉन्फ्रेंस है 1938 में, वहां तो हिटलर ने क्लियर कर ही दिया, ठीक है। So this was the rise of fascism and Nazism. इसमें मैंने आपको फासिज्म और Nazism एज एन आइडियोलॉजी ज्यादा कुछ डिटेल में बताया नहीं, क्योंकि मैंने आपको बोला ना आइडियोलॉजी वाला सेशन अलग से लूंगा, उसमें मैं कम्युनिज्म एज एन आइडियोलॉजी क्या है, इंपीरियलिज्म as as an ideology तो मैं समझा ही चुका हूं आपको, कम्युनिज्म, सोशलिज्म, फासिज्म, Nazism, इनको एज एन आइडियोलॉजी हम अलग से समझेंगे। लेकिन उसकी वजह से पॉलिटिकल और सोशल और इकोनॉमिक इवेंट क्या-क्या घटे, उन इवेंट्स को हमने समझा, जिससे वर्ल्ड वॉर वन का बैकग्राउंड प्रिपेयर हो रहा है हमारा। तो अभी तक हमने क्या प्रिपेयर किया है कि किस तरह world war, sorry not world war one but world war two, है ना, वर्ल्ड वॉर वन से वर्ल्ड वॉर टू के बीच में अभी तक हमने क्या प्रिपेयर किया कि किस तरह germany के साथ फ्रांस के रिलेशन बनते और बिगड़ते हुए देखे हमने, ब्रिटेन और germany के रिलेशन बनते बिगड़ते देखे। यानी कि देखिए कौन-कौन सी शक्तियां हैं, रशिया, germany, फ्रांस और ब्रिटेन, ये चार मुख्य शक्तियां और एक इटली भी धीरे-धीरे उभर कर आता है। ये पांच मुख्य शक्तियां हैं, इनके आपस में रिलेशंस हमें समझने हैं वर्ल्ड वॉर वन से वर्ल्ड वॉर टू के बीच में। और हमने जो माइलस्टोन बीच में कहा रखा है, राइज ऑफ हिटलर, यानी after the treaty of Versailles till the rise of Hitler and from the rise of Hitler to the end of first world, second world war. इन दो हमें टाइम फ्रेम्स में पढ़ने हैं इन सभी इवेंट्स को, ठीक है। तो I hope आज का पूरा टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर कोई डाउट्स है तो आप कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करें। पिछले टॉपिक्स अगर आपने नहीं देखे हैं so make sure you watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम सिंपली लिखते हैं विशाल चौहान, तो वहां से भी आपको सेशंस मिल जाएंगे। Make sure you watch all those previous sessions, deeply study कीजिए, कनेक्ट करते चलिए। जो सवाल मैं पूछता हूँ बीच में कमेंट के माध्यम से जवाब दीजिए और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड कीजिए कि आपको सेशंस अच्छे लगते हैं या बुरे लगते हैं, ठीक है। सो आज का सेशन मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ, मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.